प्रणाम गुरुजी।
सभी लोग
सर सर नमस्कार।
प्रणाम गुरुजी।
नमस्कार नमस्कार नमस्कार। सबसे पहले हम जो राज जी हैं उनसे बात करेंगे, उनका क्वेश्चन लेते हैं। जी प्रणाम प्रणाम।
प्रणाम सर। सर वर्गो साइन जो है सिक्स सेंस से रिलेटेड है, तो जैसे ये सिक्स सेंस हम लोगों के अंदर कुछ कुछ कूट कूट के भरे हुए हैं, तो मैं ये जानना चाह रही थी कौन सा मंत्र है, जैसे कि अगर किसी के ऊपर फियर फेथ से ज्यादा हावी हो जाए वर्गो साइन में, तो कौन सा मंत्र का जाप करना चाहिए। ये सिक्स सेंस को अगर कोई नष्ट करना चाह रहा है अपने अंदर वर्गो साइंस में, चार प्लेनेट हैं किसी के, तो वर्गो साइन में अगर चार प्लेनेट या उससे ज्यादा प्लेनेट होते हैं तो दिक्कत देते हैं वर्गो साइन में, तो या तो फियर ज्यादा हो जाता है, अटैचमेंट या कोई भी सिक्स सेंस, तो वो सिक्स सेंस को ओवरकम करने के लिए कोई डेली टिप्स और डेली प्रैक्टिस में जो हम लोग इम्प्रूव कर सकते हो और कोई मंत्र।
अरे ये फैन और ये फैन कम करो।
नमस्ते।
राज जी, पहले तो ये समझना पड़ेगा, केवल कन्या राशि या कन्या लगन होने से जरूरी नहीं कि वो सिक्स सिन हमारे अंदर हो, वो सभी लगनों के अंदर होते हैं। पहली चीज समझ लीजिए, हम सभी लोगों के अंदर षड रिपु व्याप्त है। ये केवल कन्या राशि या कन्या लगन में हो ऐसा नहीं होता, हम सभी के साथ है। अब दूसरी बात है कि उनको कैसे ठीक किया जाए, कौन सा मंत्र है। पहली बात तो ये बहुत लंबी प्रक्रिया है और इस लंबी प्रक्रिया में बिना गुरु के सहयोग के पॉसिबल है ही नहीं। कारण क्या है? सबसे बड़ा चैलेंज जीवन में हमारे साथ होता है कि हम स्वयं को बदलना ही नहीं चाहते, और बदलना भी चाहते हैं तो हम अपनी शर्तों पर बदलना चाहते हैं, और उसमें भी हम हमारी सोच को अप्लाई कर देते हैं। किसी ने कहा चाय नहीं पियोगे तो कहता चलो ग्रीन टी तो पी सकते हैं ना।
चाय छोड़ देता हूँ, ग्रीन टी पी लेता हूँ। बोला नहीं, ग्रीन टी भी नहीं पियो। बोला फिर कॉफी तो अच्छी चीज है, लीवर के लिए अच्छी है। अरे भाई कॉफी भी नहीं पियोगे, एसिडिटी बढ़ेगी। अच्छा तो फिर ऐसा करते हैं, अदरक का पानी पी लेते हैं। अरे भाई गर्मी है, तुमको एसिडिटी है, तुमको नहीं करना ये काम। फिर जी बिना पानी पिए तो मेरा मोशन ही ठीक नहीं होगा, तो ये तो मामला ही गड़बड़ हो जाएगा। ऐसा करते प्लान कैंसिल, चाय ही ठीक है। हमारे बदलाव के नियम जीवन में कुछ इस तरह से होते हैं। अब कोई व्यक्ति सच्चे हृदय से चाहता है तो उसे नहीं पता वो क्या चाह रहा है। वो ये चाह रहा है कि मैं स्वयं को भस्मीभूत कर दूं, और भस्मधारी केवल भगवान शिव है। भगवान शिव को लोग अनजाने में जोश में आकर के इतना जल्दी अपना लेते हैं कि पूछो मत। भगवान शिव अग्नि स्वरूप है। छह षड रिपुओं को खत्म करना है तो उसके लिए अग्नि की आवश्यकता है। अग्नि ही केवल षड रिपुओं को भस्मीभूत करने की ताकत रखती है, और अग्नि रूप भगवान शिव का ज्योतिर्लिंग है। यानी कि भक्त ये कह रहा है कि I am ready, कि मैं उस अग्नि में जलने को तैयार हूं। अगर वो तैयार है तो भगवान शिव की अग्नि निश्चित रूप से आपके सारे शरीर के और मन के मल को भस्मीभूत कर देंगे। पर भगवान शिव के भी कई रूप हैं। भगवान शिव गुरु रूप में भी होते हैं। गुरु रूप में होने का तात्पर्य क्या है, यहां पर हमें उसको भी समझना पड़ेगा। जब गुरु भगवान शिव से मिलाते हैं तो वो जो शिव होते हैं वो गुरु रूप होते हैं। पर जब हम खुद ही मुलाकात करने चले जाते हैं, ये वही वाली बात हो गई कि आपके शहर में मोदी जी आए, आप मुंह उठा के चल दिए, आपका कोई किसी से कनेक्शन नहीं है, और मोदी जी को कहते हैं जी हम आपके वोटर हैं, हम आपके सपोर्टर हैं, हमें याद रखना, वो हाथ हिला देंगे, चिंता ना। बट क्या आप वहां कोई काम करवा सकते हो?
और एक रास्ता है कि आप अमित शाह जी के थ्रू जाएं, नड्डा जी के थ्रू जाएं और वो कहें हाँ जी मैंने भेजा है, फिर आप मोदी जी को अपना काम बताएं। बताओ काम होने की कितनी ज्यादा संभावना बढ़ जाएगी। बस यही है, हम मन से उठाते उठते हैं और ध्यान करते हैं, यार एक कार्यक्रम में देखा था, जोर जोर के ओम नमः शिवाय चल रहा था, तू भी पहुंच जा। देखम देखी है सारा। ये देखम देखी से जब निकल जाएंगे और गुरु के माध्यम से जब हम भगवान शिव तक जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा। पर भगवान शिव को चाहने से पहले शिव सूत्र जो लिखे हुए हैं उनको समझ लेना कि शिव सूत्र कहते क्या है। शिव सूत्र की बड़ी प्यारी पुस्तक है, बड़ा प्यारी, आप जरूर पढ़िएगा, जरूर सीखिएगा। बड़ी नहीं है ज्यादा, बड़ा गम ग्रंथ नहीं है, छोटा है पर गूढ़ है। हिंदी वाली ले लीजिएगा, फिर आपको पता चलेगा कि आप किस चीज की तैयारी में हैं। जीवन ऐसा नहीं चाहता। भगवान शिव आपको मूल रूप से बदल देते हैं, पूरा स्वरूप चेंज कर देते हैं आपका, क्योंकि भगवान शिव का स्वरूप ही अपने आप में बड़ा परिवर्तनकारी है और बड़ा क्रांतिकारी है, इसलिए दुर्लभ है वो। और दुर्लभ को प्राप्त करने के लिए किसी गाइड की आवश्यकता होती है। जब हम किसी पुराने किले को देखने जाते हैं, बिल्डिंग को देखने जाते हैं, हिस्टोरिकल प्लेस को देखने जाते हैं, हम वहां पे एक गाइड हायर कर लेते हैं। पर जिस भगवान के बारे में हम जानते ही नहीं, वहां हम कोई गाइड हायर नहीं करते। हम अपने बुद्धि का प्रयोग करते हैं। जिस बुद्धि के पास कोई अनुभव नहीं है, जिस बुद्धि के पास अनुभव नहीं है, तो अनुभवहीन बुद्धि हमको कहाँ किसको मिलवा दे कोई पता थोड़ी होगा। तो आपने देखा होगा मंदिर में चीखते चिल्लाते लोगों को, कोई आते घुसते बम बम करने लग जाता है, कोई कुछ जो मन आया वो करने लग जाता है। आपको कई बार ऐसा लगता है यार कहाँ पागल खाने में आ गया हूँ, कोई कुछ कर रहा है, कोई नौटंकी कर रहा है, कोई भस्म रमा के बैठ गया, कोई कुछ करके बैठ गया, पता उन्हें कुछ नहीं, कख नहीं पता उन्हें, बस कर रहे जा रहे हैं किया कर। आप किसी ने देखम देखी, तूने मैं यहां लगा दिया तो उसने भी यहां लगा दिया, किसी ने यहां लगा दिया तो उसने भी यहां लगा दिया, देखम देखी चल रही है।
और उस देखम देखी से ही लोग कहते हैं रोज तो भगवान की पूजा करते हैं, समस्याएं और संकट भरे पड़े हैं जीवन में, भगवान सुनते नहीं। कई तो नाराज होके कह देते हैं हमारा भगवान पे से विश्वास ही उठ गया, मतलब वो कह रहे हैं हमने अब फ्रेंचाइजी छोड़ दी, अब हम नहीं जाने वाले उसमें। भाई साहब, भगवान को आपने लेटर लिखे, कॉन्ट्रैक्ट लिखा था क्या
हाँ, वो मैंने वो बना तो दी है खिचड़ी, अब वो नहीं लेंगे।
कि आज के बाद से हम आपके साथ हैं? कोई कॉन्ट्रैक्ट हुआ था? वो तो नहीं किया जी। भगवान से क्या कॉन्ट्रैक्ट करना। बस ये वही है, आपने मकान तो किराए पे दे दिया पर कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया, तो भाई कोई भी कब्जा कर सकता है। षड रिपु को सामान्य जीवन में समाप्त करना मुश्किल ही नहीं, असंभव जैसा हो जाता है, हो जाता है। पर प्रयास करने से क्या नहीं हो सकता। हिंदुस्तान के तो कण कण में शंकर है, है? कोई ऐसी बात नहीं। करना चाहते हो अच्छा है। सर्वप्रथम किसी गुरु को ढूंढो, भगवान से प्रार्थना करो कि कोई गुरु मिले, कोई सदगुरु मिले जो भगवान शिव का रास्ता मार बताएं, जो तुम्हें बिठा करके शिव सूत्र समझा पाए। तो शिव का रास्ता ही षड रिपु को कम कर सकता है या समाप्त कर सकता है, और कोई देवता नहीं। भगवान विष्णु जी देने में यकीन रखते हैं, वो कहेंगे एंजॉय करो यार लाइफ को, हैं, पैसा मांगो, धन मांगो, गाड़ी मांगो, अगर आपको ये सब चाहिए तो भगवान विष्णु जी के पास जाइए। उन्होंने जिम्मेवारी ली है ना हम सभी की पालना करने की। अब पालना में तो सभी चीज आ गई। अब बच्चा जवान है, कमाता कुछ नहीं है, पर बच्चे को बाइक चाहिए, कार चाहिए, तो किससे मांगेगा? बाप के पास ही जाएगा। अब बाप बाइक दे सकता तो मांगेगा, कार दे सकता तो कार मांगेगा। तो जो जैसा पिता होगा, जितना सामर्थ्यशाली होगा, वो दे सकता है, वो देगा। विष्णु जी सामर्थ्यशाली हैं, देंगे। भगवान शिव के पास लोग मांगने चले जाते हैं जमीन जायदाद मकान वाहन, भाई वो तो पहले भस्मीभूत होकर के रमा के बैठे हुए, वो कह रहे यार मेरा मेरी तरफ तो देख ले कम से कम, तो समझ ही नहीं रहा।
ये चीज को समझने की आवश्यकता है। विनोद जी पूछ रहे हैं षड रिपु कौन? षड रिपु का मतलब होता है, रिपु मीन्स शत्रु। राज जी ने क्वेश्चन किया है कि षड रिपु को कैसे समाप्त करें अपने जीवन से, कौन सा मंत्र पढ़ें आप। तो मंत्र की जहां तक बात है तो गुरु मंत्र से बड़ा कोई नहीं है, गुरु मंत्र से कोई बड़ा नहीं है। आप तंत्र शास्त्र में चले जाओ, मंत्र शास्त्र में चले जाओ, सब जगह एक ही बात लिखी है, गुरु मंत्र से बड़ा कोई नहीं।
सर मैं एक ऐसे व्यक्ति को, जैसे कि मैं हूँ और मेरी एक फ्रेंड है, वो हम लोग सर काफी प्रार्थना करते हैं कि गुरु मिल जाए, गुरु से दीक्षा मिल जाए मन को, पर सर एक साल से तड़प रहे हैं बस।
ये तड़फन ही गुरु दिलाएगा। तड़फ होनी चाहिए, तड़फ नहीं होगी तो बात कैसे बनेगी? है, मोबाइल खरीदना होता तो तड़फ आती है ना, फिर आदमी जुगाड़ में लग जाता है ना, फिर फिर मोबाइल ले ही आता है एक दिन। तो तड़प नहीं होगी तो गुरु कैसे मिलेंगे, है ना।
सर आजकल सर गुरु की।
भगवान से ये कहो कि मुझे भगवान दृष्टि दे कि मैं गुरु को पहचान सकूँ। गुरु तो मिल जाते हैं कोने कोने पे, गली गली में, मोहल्ले मोहल्ले में, बाजार में, ठेले में, हर जगह गुरु घूम रहे हैं। हमारे हिंदुस्तान तो गुरुओं का देश है। पहचानना पड़ेगा, तो पहचानने की आंखें चाहिए हमें। हैं, कभी गलती से चले जाओ किसी तीर्थ स्थान पे, हैं, सब दुकानें सजा के बैठे हुए उधर, एक बढ़िया कोई त्रिपुंड सजा के बैठा है, कोई कुछ बना के बैठा हुआ, कोई किसी डिजाइन में बैठा हुआ, कोई किसी नए नए आकार में, तरह तरह के डिजाइन आकार गुरु मिल जाएंगे आपको। कोई माला सजा के बैठा हुआ है, कोई त्रिपुंड सजा के बैठा हुआ है, एक से एक बैठे हैं साहब। तो वो मुद्दा नहीं है, गुरुओं की कमी थोड़ी है हिंदुस्तान के अंदर। ये देश ही गुरु देश है, गुरु प्रधान देश है ये तो है साहब। यहाँ तो गुरु को पहचानने की जरूरत है, है ना। गुरु तो आप अपने कहाँ रहते हो, जहां रहते हो वहां निकल जाओगे, वहां दस बीस मिल जाएंगे, छोटे शहर में मिल जाते हैं।
सर मैं सर मैंने दो तीन गुरुओं को अप्रोच भी किया, पर मतलब उन्होंने मना भी कर दिया।
हाँ तो ठीक किया, बेचारे भले मानुस होंगे जिन्होंने मना कर दिया। ठग होते तो बिल्कुल कहते आओ ना, क्या दिक्कत क्या है। तो आपने अपनी इच्छा रखी होगी षड रिपु को खत्म करने की, अब वो कह रहे षड रिपु तो हम ही उलझे पड़े इधर इधर, संकट आए पड़े हुए इधर, जो समस्या खड़ी हो जाएगी जान को, एक और नया बंदे को पकड़ लो। तो फ्रेंचाइजी नहीं दी उन्होंने अपनी, अच्छे किया। तो कोई बात नहीं, आप जो है जो गुरु पसंद हो वो परीक्षा लेगा, और परीक्षा लेगा, उसकी परीक्षा पे खरा उतरो तो एक दिन दे देगा। गुरु की जिस दिन मौज होगी उस दिन अपना लेगा, है ना। शिष्य कभी नहीं ढूंढता, शिष्य सिर्फ प्रार्थना कर सकता है भगवान से, प्रभु से, अपनी आत्मा से, क्योंकि शिष्य में गुरु को पहचानने की ताकत दी ही नहीं, ताकत नहीं दी, उसके मन को सिर्फ अच्छा लग जाता है। गुरु पहचानता है शिष्य को कि मेरे लायक भी है कि नहीं है, रखूं के ना रखूं, वो डिसाइड करेगा। हम कौन होते हैं डिसाइड करने वाले? गुरु अपना लेंगे तो बात पूरी हो जाएगी, दैट्स इट। तो गुरु का मार्ग पकड़ो, वो षड रिपु को भी ठीक कर देंगे, चिंता ना करो, कोई से भी रिपु हो ठीक कर देंगे, है? पर यहां पर एक गलती मत करना, जो अक्सर इंसान गलती करता है। क्या करता है? गुरु अपना लेंगे संकट खत्म, गुरु अपना लेंगे तो जीवन में मौज ही मौज है, पैसा ही पैसा होगा, है? ऐसे नहीं होगा। जीवन जैसा है वो आपके कर्म आधारित है, कर्मों के बेस पे है। पीछे जो करके आए हो भुगतना पड़ेगा। जैसे कोई आदमी का एक्सीडेंट करके भाग जाए तो पुलिस कौन सा छोड़ देती है पीछा। उस समय तो भागा है दो चार घंटे के लिए, दो दिन के लिए, दो महीने के लिए, तीन महीने के लिए, जब भी हाथ लग जाएगा पकड़ लेगी, नहीं पकड़ लेगी। ऐसे ही हमारा जीवन है। आज हम जो भी हैं, जैसे भी हैं, हमारे पास्ट लाइफ कर्मास की वजह से हैं। हमारे कार्मिक साइकिल है, तो इससे काहे को डरते हो? किया है भुगतो। लोग चाहते हैं शॉर्टकट, जो गलतियां करिए भगवान माफ कर दे, माफ कर दे, दस बार कह तो दिया माफ कर दे यार, और क्या मेरी जान लेगा, छोड़ पीछा, हो गया गलती। कोई मिल जाए गुरु ऐसा कह दे जा बेटा माफ, शॉर्टकट में पड़े हुए। गुरु अपने कर्म नहीं बचा सकता, आपके कर्मों से तो कैसे पीछा छुड़वाएगा। ध्यान से, गुरु अपने कर्मों से मुक्ति नहीं पा सकता, आपके कर्मों को कैसे मुक्त करा देगा। गुरु का कार्य है मार्ग दिखाना कि दोबारा आप उस चक्रव्यूह में ना फंसे, वो है गुरु का कार्य। तो वो गुरु करेगा, सामर्थ्यशाली गुरु है, विद्वान गुरु है, करेगा वो। पर गुरु से ये उम्मीद कर रहे हो जी चमत्कार हो जाए, हमारे छोरे का मेडिकल में एडमिशन हो जाए, इंजीनियरिंग में एडमिशन हो जाए और हो जाए, तो मामला गड़बड़ है। गलत चीज मांग रहे हो गलत आदमी से, मतलब ये समझ लो आपने अप्रोच ही गलत जगह कर दिया। वही है कि आप पोस्ट ऑफिस में चले गए गलती से और वहां कह रहे हो मेरी एफआईआर दर्ज कर लो, है ना। वो चीज नहीं होनी चाहिए। अक्सर लोग जो है ना यही गलती करते हैं, है ना। एक की वाइफ जो थी वो लेटर लिख के चली गई कि मैं तुम्हें छोड़ के जा रही हूं, आज के बाद तुम्हारा हमारा रिश्ता खत्म। उसने चिट्ठी उठाई और भागा, और भागा तो डाकखाने की तरफ। डाकखाना आ गया तो डाकखाने में घुस गया। डाक की डाक बाबू को कहता है, साहब देखो मेरी वाइफ ने चिट्ठी लिख दी कि मैं आज के बाद तुम्हारा मेरा नाता खत्म, मैं छोड़ के जा रही हूँ। तो कहता बाबू हम क्या करें ये बताना, ये चिट्ठी को कहीं पहुंचाना है। बोला पहुंचाना नहीं है, मैं कह रहा हूं मेरी वाइफ छोड़ के भाग गई। कहता है यार देख, अगर तेरे को कोई कंप्लेंट लिखवानी है थाने में जा, यहाँ कोई लेना देना नहीं इस चीज का। हम तो चिट्ठी इधर की उधर कर सकते हैं बस, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकते। तुझे कहीं पहुंचानी है तो पहुंचा देंगे, हमारी ये ड्यूटी है, थाने में जा तू। कहता क्या करूं, खुशी के मारे यही समझ में नहीं आ रहा कौन सा थाना है और कौन सा पोस्ट ऑफिस है। ये लाल रंग की बिल्डिंग देखी और मैं घुस गया बस। है चलो बढ़िया करा मैंने थाने नहीं जाना, बस मैं बस भागा फिर रहा हूं। तो अक्सर इंसान कभी-कभी खुशी में या गम में गलत पॉइंट को अप्रोच कर लेता है। खुशी और गम दोनों में ही गलतियां होती है। अक्सर गलतियां ही, या तो ज्यादा खुश होगा जब होगी, या है ना शादी होती है जब आदमी खुश बहुत होता है ना, तो खुशी में तो गलती हो जाती है। अभी हमारा एक बड़ा पुराना क्लाइंट है, एक स्टोरी छोटी सी बताता हूं आपको, उसकी कभी मौका मिला तो कुंडली भी मैं आपको शेयर करूंगा। उस बच्चे के माँ-बाप हमेशा मेरे से पिछले 8-10 सालों से कंसल्टेशन लेते आए। मैंने उस लड़के के बारे में बताया था भाई कुंडली दिखा लेना, पर क्या हुआ उसको कोई लड़की पसंद आई, अरेंज मैरिज है, माँ बाप ने दिखाई, कोई लव मैरिज नहीं, पर लड़के ने देखा लड़की को, लड़की ज्यादा पसंद आ गई उसको, वो अड़ गया कि अभी पक्का कर दो। उसने कहा गुरुजी से पूछ लेते हैं एक बार कुंडली तो मिलान करवा लें। कहता नहीं जी नहीं, इतना बढ़िया पढ़ी लिखी सब कुछ, रंग रूप रंग रूप के ऊपर वो चला गया थोड़ा, और उसने वहीं पर तिलक छापा जो होता है हमारी रस्म रिवाज के हिसाब से करवा लिया। मेरे पास आया पूरा परिवार कार्ड लेकर के, तो मैंने भी मुबारकबाद दे दी। मैंने कहा बहुत बढ़िया भाई, ये जरूर आएंगे शादी के अंदर।
तो उन्होंने कहा जी एक बार कुंडली तो देख लो मैच मेकिंग। मैंने कहा ये ये गड़बड़ मत कराओ। नहीं माने, बोले नहीं जी बस एक बार मुहूर्त ही निकाल दो दोनों की, मतलब देखे ही माने। मैंने तुरंत कहा ये तो फंस गया लड़का, ये शादी नहीं चलेगी, ये शादी साल भर के अंदर टूट जाएगी। आप मानेंगे वो तीन महीने में ही टूट गई, तीन महीने में ही टूट गई। आज तक वो बच्चा, इसको तीन चार साल हो गए केस चलते हुए, अब वो रोता है। तो ये बात मैंने क्यों सुनाई? क्योंकि व्यक्ति ज्यादा खुश हो गया, ज्यादा खुशी से एक्साइटमेंट आ जाती है, तो उस समय उसका दिमाग बावला हो जाता है, ये नहीं पता चलता अप्रोच किसको करना है किसको नहीं करना है, है ना। इसलिए कहते हैं शादी के अंदर है ना किसी समझदार आदमी को ले जाओ, लड़का या लड़की देखने जा रहे हो समझदार आदमी जरूर साथ ले जाओ, क्योंकि घर वाले तो इमोशनल होते हैं, लड़का लड़की दोनों इमोशनल होते हैं, वो तो जोश में आ जाते हैं। एक निष्पक्ष आदमी को लेके जाओ जो क्रिटिकल टाइप आदमी हो, जो बता सके, है ना, ये कप पुराना रख दिया, ये मिठाई तीन दिन पुरानी है, ये गोलगप्पे जो इन्होंने मंगवाए हैं वो ना गंदे नाले के पास के हैं, मतलब क्रिटिकल टाइप आदमी एक ले जाओ जो आपको सारी बुराइयां बताएगा। फिर उस बुराइयों में देखो, कॉमन सेंस लगाओ कि कौन कितनी ठीक है, कितनी गड़बड़ है, किस पे विचार करना है, किस पे नहीं करना है, तो बात बनती है। तो निश्चित रूप से राज जी आप षड रिपु को कम करने का जरूर प्रयास करें, और खत्म हो ना हो कम जरूर होना चाहिए। ये कम होने से आदमी का दुख कम जरूर हो जाते हैं। पास्ट लाइफ का कर्मा तो आएगा, उससे तो कोई नहीं बच सकता। अगर हमने पिछले जन्म में जानवर काट काट के खाए हैं तो भाई इस जन्म में हमारे साथ भी कुछ तो कुछ होगा। तो हम ऐसा क्यों उम्मीद कर लेते हैं? अगर हम पिछले जन्म में किसी की औरत को भगा के ले गए तो, तो इस जन्म में कोई हमारी औरत को भगा के ले जाएगा, इसके लिए रेडी रहो। इसमें रोना किस बात का है? हमने किसी के बच्चे को मार दिया जानबूझ के, किसी का कत्ल कर दिया, इस बार आप खुद तैयार रहो। ठीक है, हमारा विस्मृत हो गया, हमारे को याद नहीं है पिछले जन्म में, कुंडली क्या काम आएगी? वो इसी का तो रूप है, इसी का रूप है वो। तैयार रहो, भुगतो और आगे चलो। भगवान की भक्ति आपको दुख को सहन करने की शक्ति देती है। ज्ञान जो है आपके दुख को कम कर देता है। ज्ञान क्यों आवश्यक है? ज्ञान हमारे दुखों को कम कर देता है। भक्ति शक्ति देती है, ज्ञान दुख को कम कर देता है।
तो ये मत समझो कि कन्या राशि आ गई, कन्या लगन आ गए तो षड रिपु मेरे सिर के ऊपर आ गए, ऐसा नहीं है। हम सभी इंसानों में भगवान ने भर भर के भेजा हुआ है, हैं? किसी का कोई आइटम ज्यादा है, किसी का कोई आइटम ज्यादा है। तो निश्चिंत रहे, सब हम एक जैसे ही हैं, है ना। इस हमाम में सब नंगे हैं। कोई ऐसी चिंता ना करो कि आप ही के सिर आ गया, कन्या लगन वाला परेशान हो जाए, ऐसा निश्चित रूप से ऐसा कुछ नहीं है। कन्या means purity, it's a sign of purity. कन्या के साथ समस्या एक ही है कि उसे चाहिए हर चीज प्योर, पर वो दूसरे को प्योर दे इस बात की कोई गारंटी नहीं। उसे खुद को प्योर चाहिए, है ना। पनीर भी चाहिए तो असली चाहिए, दूध चाहिए तो असली चाहिए। वह उसकी सारी जिंदगी की खोज यही है, असली कहाँ मिलेगा, नकली बर्दाश्त नहीं है। वो खुद से कितना मर्जी नकली हो जाए, वो उसकी परवाह नहीं करता। ठीक है, तो असली प्रॉब्लम कन्या के साथ वो है, षड रिपु तो सब में है। चलिए रेणु दुबे जी, पुष्पा जी, आपने लेट हाथ खड़ा किया, आप लेट कैमरे पे आए ना, तो मैं देखता रहता हूँ, स्टाफ मुझे बता देता कि किसने पहले किया हुआ है, तो उसी के हिसाब से चलता हूं मैं, तो आप निश्चिंत रहे।
प्रणाम गुरु जी। प्रणाम गुरु जी। गुरु जी, आपने पितृदोष के उपाय में 108 गायत्री मंत्र का हवन आहुति बताया था, तो उसमें आपने लौंग, इलायची और कपूर को शामिल करने के लिए बोला था, तो इसको शामिल कैसे करना है?
हम बोलते शामिल क्या मतलब, बस उसमें रख लो, बस हवन सामग्री में मिला लो।
हवन के साथ, हवन में ही मिला लेना उसको, हवन।
हाँ हाँ, बस बस बस, और कुछ नहीं।
अच्छा, और उसी से आहुति देना है।
हाँ, बस इतना ही करना है, उसको उसमें डाल। हाँ राजीव जी,
धन्यवाद गुरु जी।
प्रणाम गुरु जी।
प्रणाम।
अ, lal kitab के हिसाब से अब अब मैं कई बार देखता हूँ कि मेंटल इश्यूज जैसे एंजाइटी वगैरह के काफी केस आते हैं। lal kitab के हिसाब से कैसे देखते हैं उसको और अ, उसके क्या उपाय रहते हैं, लाइक थोड़ा सा बताएंगे?
बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है राजीव जी।
हम्म।
पहले तो lal kitab के हिसाब से बस समझ लो सूत्र बदलते हैं, बाकी एंजाइटी को देखने का तरीका दोनों में सेम है, वैदिक में भी और उसमें भी।
हम्म, अच्छा।
देखो कुछ चीजें तो होती हैं, जब हम कह देते हैं ना हमने बीएनएन शुरू कर दी और वो फलाना शुरू कर दिया, केपी शुरू कर दिया, ये क्या होता है कि कुछ ऐसे लोगों को भी अट्रैक्ट करना होता है जिससे दो पैसा कमाया जा सके, जिनके अंदर भटकाव की स्थिति बहुत ज्यादा है। तो भटकाव वाले प्राणी जो है ना बड़े अच्छे टारगेट होते हैं, है ना। तो जैसे बीएनएन है, मोर देन 80% lal kitab है, पर lal kitab ने जिसने सीख ली वो कहा अरे बीएनएन तो बहुत अच्छा है। अरे lal kitab तो तुमने सीखी ही नहीं, lal kitab सीखने वाला आदमी बीएनएन सीखेगा ही नहीं। ऐसे ही वैदिक ज्योतिष सीखने वाला आदमी को भेद खत्म हो जाएगा कि lal kitab में कोई भेद है।
भेद जब तक है जब तक आप किसी भी एक सब्जेक्ट में पारंगत नहीं हो पाए। तो ये कहना छोड़ दो कि केपी में एंजाइटी कैसे देखेंगे और lal kitab में और वैदिक में सब में एक जैसा ही सूत्र है। चौथा भाव और चंद्रमा, चंद्रमा पर पड़ने वाला प्रभाव प्लस राहु, ये तीन फैक्टर हैं, यानी फोर्थ हाउस, मून। अब मून जैसे मैंने बोला था, मून में सारी चीज शामिल हो गई। मून की प्लेसमेंट, मून किसके साथ बैठा है, मून पर किसकी दृष्टि है, सब शामिल हो गया। राहु जी महाराज कहाँ बैठे? राहु जल्दबाजी का प्रतीक है। कितनी स्पीड, उसको इतनी स्पीड चाहिए कि पूछो मत। अगर आज आपको वायरल होना है तो आपको एक एक मिनट के वायरल वीडियो बनाने पड़ेंगे। एक साल से मेरी डिजिटल टीम पीछे पड़ी हुई है। मैंने कहा यार एक मिनट में तो मेरा मोमेंटम ही नहीं बनता, पांच मिनट बोलने के बाद तो मुझे समझ में आता आज बोलना क्या है। तो यार मेरे से कैसे हो पाएगा, मैं मेरे ही कोई बीच का ही काट के कूट के कर लिया करो यार। है तुम कहते हैं जी देखो आपका इतना अच्छा बोलते हो, लोग इतनी तारीफ करते हैं, आप जो है पता नहीं क्यों चक्रों में पड़े हुए हो। तो राहु इंटरनेट है, इसमें मतलब जल्दबाजी, उसकी खोज जल्दबाजी की खोज है, स्पीड की खोज है। एंजाइटी क्या है? एंजाइटी स्पीड है। जब आपका बुद्धि और मन का बैलेंस बिगड़ जाए वही एंजाइटी है। बुद्धि कह रही है ये काम चौबीस घंटे में होगा, एंजाइटी कह रही है दो घंटे में क्यों नहीं होगा, और दो घंटे में भी होगा तो मैं दो घंटे कैसे पास करूंगा, है ना। हवाई सफर करने वाले लोग कभी उनको तरफ देखिए, उनके चेहरों पे देखिए, मोर देन नाइन्टी परसेंट लोग एंजाइटी के शिकार हैं। मोर देन नाइन्टी परसेंट। जो मैं हिंदुस्तान की डोमेस्टिक उसकी बात कर रहा हूं, जो देश ही देश में। आप कहेंगे टाइम नहीं है इनके पास, टाइम किसके पास नहीं है? एंजाइटी वाले बंदे के पास टाइम नहीं है। फिर आप एक लोकल ट्रेन में जाइए जो छुक छुक करती चलती है ना, जो हर गांव पे, हर देहात पे, हर कस्बे पे रोक जाती है, है जिसपे दूध वाला भी अपने दूध टांग देता है, वो कोई बकरी भी लेके जा रहा है, कोई सिर पे संदूक भी लेके जा, ऐसी समझ जाइए, सब एकदम मुस्कुराते हंसते चेहरे मिलेंगे, किसी को एंजाइटी नहीं।
माना कि वो बेचारा मिडिल क्लास आदमी होगा, गरीब आदमी होगा, पर एंजाइटी किसी के पास नहीं मिलेगी। उनका बहुत टाइम है, उनको कहो अच्छा एक घंटा यहीं खड़ी रहेगी अब, अच्छा चलो बीड़ी पी लेते हैं बाहर बैठ के, पटरियों पे आएंगे आराम से। किसी को कोई सरकार से गवर्नमेंट से कोई तकलीफ नहीं है, किसी को रेलवे से तकलीफ नहीं है, बल्कि खुश है कि पहले हमारे टाइम में तो दो दो घंटे रुक जाती थी, अब तो एक घंटा कह रहे शरीफ आदमी है। रेलवे में बड़ा सुधार है, जब मोदी जी ने बड़ा अच्छा काम किया है, है ना। पहले तो ट्रेन मिलती ही नहीं थी, अब जगह तो मिल जाती, घुस तो जाते हैं कम से कम, घुस गए और खड़ा रहने की जगह मिल गई, वो इतने में खुश हैं। कहीं एंजाइटी नहीं मिलेगी। एंजाइटी को समझ लोगे तो आप ज्योतिष में उस चीज को समझ लोगे। चंद्रमा हमारा मन है और मन को गति कौन दे रहा है, बस इसका ध्यान रखो। गतिशील है, इस बात पे गौर मत करो, वो हम सबका है गतिशील। गतिशील होना उसका स्वभाव है, मन का स्वभाव है गतिशीलता। मन का दूसरा मेन स्वभाव क्या है? कम आनंद से अधिक आनंद की ओर जाना, ये मन का स्वभाव है। अभी हम लोकल ट्रेन में सफर कर रहे हैं, अगली बार यार नहीं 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 यार बढ़िया एक्सप्रेस ट्रेन में जाना पड़ेगा हमें तो, यार बढ़िया ट्रेन चाहिए हमें तो, बढ़िया मिल गई, सीट मिल गई, अरे यार नहीं यार ये कोई मतलब थोड़ी है, अब की बार तो अपन कंफर्म टिकट करके जाएंगे, सीट पहले से बुक होनी चाहिए, लोचा नहीं चाहिए हमें। फिर लोग वहां बैठ गए, अरे यार ये एसी ट्रेन कैसी होती है, अंदर के डब्बे देख काले काले होते हैं या कुछ दिखता नहीं अंदर, एसी में बैठेंगे। थर्ड क्लास एसी में बैठे, सेकंड कैसा होता है, सेकंड के बाद फर्स्ट कैसा होता है, अब तो सीधा जहाज में ही चलेंगे ना। ये मन का स्वभाव है और ये हम सबका है, गरीब का भी, मिडिल क्लास का भी और अमीर का भी। मन की गति सेम है, मन का स्वभाव सेम है, इसमें कोई अंतर नहीं। एंजाइटी जब क्रिएट होती है, जब उस मन की गति को कुछ ज्यादा तीव्रता मिल जाती है, बुद्धि से ज्यादा मन की तीव्रता बढ़ जाती है, तो एंजाइटी आ जाती है। हर चीज तुरंत चाहिए, वो हर चीज जो तुरंत चाहिए, क्योंकि उसने ये सीखा ही नहीं कि हर चीज तुरंत मिल जाए, इस बात की कोई गारंटी नहीं। हम जब छोटे होते थे और ये कह कोई कह देता था कि मजा नहीं आया, तो हमारे हरियाणा में कहते थे मजा की तेरे बाप का गुलाम है जो आ जाए, आवे आवे ना भी आवे भाई, है मजा कौन सा तुम्हारे बाप का गुलाम है। अब प्रश्न ये है कि मजा क्यों नहीं आया?
अब उनको क्यों जानना है? अब उनका ये कंसेप्ट ही बदल गया कि मजा नहीं आया तो नहीं आया। वो कहते क्यों नहीं आया, आना चाहिए, उसे आना पड़ेगा। जब भी हम कहते हैं जो चीज भाग्य में नहीं, जो चीज हमारे हाथ में नहीं, पर उस चीज को हमें उपलब्ध करवाना पड़ेगा, प्रकृति को वो चीज देनी पड़ेगी, तो हम तंत्र के मार्ग में घुस जाते हैं। और वो तंत्र का मार्ग फिर कठिन मार्ग है, वो परीक्षा भी बड़े वैसे ही लेता, खींच खींच के, खाल खींच खींच के। अगर हम कहते हैं कोई बात नहीं भाई, वैदिक मार्ग ही ठीक है। वैदिक मार्ग का मतलब है धैर्य रखना। तो पहले तो हमें ये समझना है, ये जो इम्पेशंस कह दो, एंजाइटी कह दो, ये जब होती है जब चंद्रमा को कोई तीव्रता देने वाला ग्रह साथी मिल जाए, मंगल की दृष्टि पड़ जाए, मंगल के साथ संबंध बन जाए, राहु की दृष्टि पड़ जाए तो कहना ही क्या, राहु साथ आ जाए तो बल्ले बल्ले है, फिर तो एंजाइटी के भरमार लो दुनिया भर की। अगर चंद्रमा अकेला बैठा है और किसी भी अन्य ग्रह की छत्र छाया में नहीं है तो भी एंजाइटी देगा। अब मुद्दा नहीं है कि जी कोई भी पाप ग्रह नहीं देख रहा, अकेला बैठा है शांति से, कोई ग्रह नहीं देख रहा, एंजाइटी देगा उसको। भाई किसी का साथ चाहिए, क्योंकि उसकी रोशनी खुद की रोशनी नहीं है, वो तो पहले ही उधारी पे चल रहा है, वो तो सूरज की रोशनी पे चल रहा है, उसके बाद खुद की तो रोशनी भी नहीं है, यानी डिपेंडेंट ऑन अदर प्लेनेट्स। हमने कैसे सोच लिया ये अकेला बैठा होगा तो मौज बाहर कर देगा, खुश हो जाते कि कोई पाप ग्रह नहीं देख रहा जी। पाप ग्रह देख ले तो फिर उसको और ज्यादा बढ़ा देता, कई बार दवाइयां खानी पड़ जाती हैं। जितना पाप ग्रह देखेगा, जितना पाप ग्रह साथ बैठेगा या कमजोर भाव में बैठेगा, एंजाइटी क्रिएट हो जाएगी। अब इसका समाधान क्या है? समाधान देखना पड़ेगा कौन किसको देखता है। समाधान जब ही समझ में आएगा, उससे पहले समाधान समझ में ही नहीं आएगा। एक विद्यार्थी को, ज्योतिष के विद्यार्थी को जो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम के डीप में जाना है, उसके गहराई में जाना है बस, और गहराई में जाकर के देखना है ये प्रॉब्लम है क्या। अगर समझ में आ गई तो हमें समझ में आ जाएगा कि देखना क्या है। तो हर पक्ष को समझना है, मन के हर पक्ष को समझोगे मामला बन जाएगा। क्योंकि आप ये सोचो कि अरे साहब मेरा भी मन ऐसा, मेरा भी, अरे मन का तो स्वभाव है चंचलता।
मन का स्वभाव है, वो चाहता क्या है? मन चाहता है शीतलता। मन चाहता क्या है? अब चाहत भी समझ लो। मन चाहता है शीतलता, मन चाहता है प्रेम, मन चाहता है सम्मान। ये तीन चीज चाहता है मन। शांति चाहता है, शीतलता का मतलब शांत, कोई प्रॉब्लम नहीं चाहिए भाई मुझे, कोई चिकचिकबाजी नहीं चाहिए, मुझे शांति चाहिए। और क्या चाहता है? प्रेम, और प्रेम की आजादी, किसी से भी कर लूं मैं प्रेम। चंद्रमा का स्वभाव क्या हो, चाहत क्या हो, किसी से भी कर लेता है। इसीलिए उसको 27 पत्नियां दी हैं, पर उसके बावजूद भी अफेयर इधर उधर हो जाते हैं ना। तो चंद्रमा का स्वभाव है, तो उस स्वभाव को समझो, उसकी डिमांड को समझो उस ग्रह की, फिर आप समझ जाओ।
धन्यवाद, धन्यवाद गुरु। तो इसका मतलब फर्स्ट हाउस में भी अकेला चंद्रमा ऐसा नहीं समझना चाहिए कि बहुत अच्छा है ना?
अच्छा और बुरा तो एक बहुत ही ब-, अ-, अच्छे या बुरे शब्द हो गए।
हाँ, हाँ, वो तो।
हमने ये समझना है कि इसको साथ मिला है कि नहीं मिला, है ना। चलिए ज्ञान उपाध्याय जी
गुरुजी प्रणाम।
प्रणाम।
अ, गुरुजी मेरा प्रश्न अब की बार अष्टम भाव से है। अ, आपने एक बार कहा था कि अ, किसी भाव में अगर तीन चार ग्रह एक साथ हो जाए तो वो भाव अ, बहुत श्रेष्ठ हो जाता है।
दिमाग इंतजार
और हम पर हम अ, श्रेष्ठ हो जाता, अच्छा हो जाता है।
क्या हो जाता है? क्या हो जाता है वो भाव? बेस्ट हो जाता है। मैंने कब कहा?
म- मैंने आपने आपने कहा था कि उसकी उसकी वैल्यू बढ़ जाती है उस भाव की, उस भाव में अगर
नहीं नहीं ज्ञान उपाध्याय जी गड़बड़ बात ना ना वैल्यू भी नहीं कहा।
मैंने सुना है आपसे। अच्छा, या मेरे सुनने या मेरे सुनने में कुछ या मेरे, मेरे सुनने में कुछ अंतर होगा।
ना नहीं ऐसे काट के भेजना। हाँ
तो गुरुजी अष्टम भाव में अगर चार तीन चार ग्रह हो और उसी ग्रह उसी कुंडली का बाधक ग्रह भी वही हो, वर्गोत्तम भी वही हो और उसका आत्मा कारक भी वही हो, और मैं मैं सिर्फ डीप में जाने की कोशिश कर रहा हूँ इस भाव के, तो मतलब इसे कैसे समझा जाए अष्टम भाव को?
हाँ, बस यही बात होगी कि घर में साडू भी आ गया, ससुर भी आया हुआ है और अपना भाई भी वहां पे अवेलेबल है। अब समस्या ये है कि वो किसको कैसे ट्रीट करे उसको समझ में नहीं आ रहा है। जब साडू साडू मिलते हैं तो ससुर की बुराई करते हैं, जब ससुर दामाद मिलते हैं तो दूसरे साडू की बुराई करते हैं। तो भाई वही वाली बात हो गई है ना। पहली बात तो उस भाव का क्या होगा, भाव का बल बढ़ जाता है।
दो से अधिक ग्रह मिलने से भाव का बल बढ़ जाता है। भाव का बल, ग्रह का बल नहीं, भाव का बल।
जी जी, यही कहा था आपने, यही कहा था।
कंफ्यूज। हाँ तो फिर ये क्यों कह रहे हो वैल्यू बढ़ जाती है? वैल्यू की गारंटी थोड़ी है, भाव की ताकत की बढ़ जाती है ना। आप जिस होटल में जाते हो ना, वो छह फुट का आदमी होता है और उसके बाद मूछें बड़ी जबरदस्त वाली होती हैं, है, वो एक घूसा मार दे तो प्राण पखेरु कर दे। बेचारा कमाता बहुत कम है आपकी अपेक्षा, है ना। आप तो सौ रुपए की टिप दे के चल देते हो। उसका साइज देखो कभी, है, कभी वो देखो, तो उसको कहेंगे उसके पास बल है पर उसकी वैल्यू नहीं है। बल है, वैल्यू नहीं है। आप उसको कितनी रेस्पेक्ट दे रहे हो? आपने कहा छह फुट का जवान है, तुम्हें सलूट मार रहा है, तुम उसकी तरफ देखते भी नहीं। आते समय सौ का नोट पकड़ाते हो और सोचते हो आ, देखा कितना ग्रेट काम कर दिया हमने। क्या है वैल्यू बेचारे के? और नहीं भी दो तो कौन सा हमारा हरियाणा का आदमी नहीं भी दे भाई, हाँ नहीं भी दे रहे, क्या दिक्कत है? वो कहता बाहर में जाओ, कौन सा देख रहा है यहाँ मुझे कोई है, निकल लेगा। वैल्यू क्या है? वैल्यू नहीं है, पर बल पूरा है। भिड़ के देखो उससे, या उसका मैनेजर कह दे इसको उठा के फेंको, जब देखो कैसे फेंकता है, एक सेकंड लगाएगा उठा के बाहर फेंक देगा। तो बस ऐसे ही भाव होता है। दो से ज्यादा ग्रह मिल गए एक भाव में, भाव का बल बढ़ गया, अर्थात अष्टम भाव उसको अट्रैक्ट करेगा। बाकी तो देखना पड़ेगा बाधक क्या कर रहा है और मारक क्या कर रहा है, वो विश्लेषण का विषय है। ठीक है, चलिए विशाल जी,
सर चरण पर सर।
प्रणाम
अ, सर एक कुंभ लगन की कुंडली है सर। अ, ये मैं आपका पंचांग का क्लास अ, कर रहा था सर, तो उसमें इसमें इस कुंभ लगन की कुंडली में करण बालव है, तो उसका ग्रह हो गया मून।
जी। हम्म।
अ, मून अ, कुंडली में 29 डिग्रीज का बैठा है अ, अष्टम भाव में।
हम्म।
अ, और इसके ऊपर सिर्फ और सिर्फ अ, गुरु की दृष्टि है। अ, 12वें भाव से गुरु की दृष्टि अष्टम भाव पे आ रही है।
लड़का है या लड़की, बस इतना बताओ।
लड़का है सर, और जॉब की प्रॉब्लम चल रही है पिछले एक साल से। जॉब नहीं, मतलब जो करंट जॉब है वो जा चुकी है और और जॉब बहुत ट्राई कर रहे हैं पर मिल नहीं रही है।
विशाल जी, चंद्रमा कमजोर हो गया, चंद्रमा के बल को बढ़ाने की जरूरत है। दो तीन बातें इकट्ठी हैं।
अच्छा।
पहली बात तो उनतीस डिग्री का जो प्लेनेट है चंद्रमा,
जी।
वो अपने आप में अच्छा माना जाता है।
अच्छा सर।
बट जब वो अष्टम भाव में जाता है और लड़के की कुंडली में जाता है,
जी।
वहाँ मामला सारा गड़बड़ हो जाता है। वो बेचारा जितनी पावर लेके बैठा है ना, उसकी पावर निष्फल हो जाती है, वहाँ कहानी गड़बड़ा जाती है। शुक्र का, सॉरी, गुरु का जो प्रभाव है सिर्फ इतना है कि वो डिप्रेशन में नहीं लेके जा रहा बस।
अगर इससे और ज्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती कि ये कैरियर के अंदर हमारा चार चांद लगाएगा। आप ये मान के चलें कि स्ट्रगल उसको कैरियर में करना ही पड़ेगा। अब उस स्ट्रगल को कम करना है तो चंद्रमा का उपाय उसे जरूर दे दीजिए।
क्या उपाय बेस्ट रहेगा सर?
बल बल बढ़ाइए। बल बढ़ाने का मतलब चंद्रमा की चीजों को अपने साथ रखना, जैसे कि चांदी का कड़ा धारण करवा दिया, चांदी की चेन धारण करवा दी, चांदी के बर्तनों में खाना खाने का अभ्यास करवाना, है ना, चंद्रमा के मंत्र जाप करवाना, चंद्रमा के जो है अष्टम का चंद्रमा है तो निश्चित रूप से माँ काली की उपासना करवाना।
अच्छा।
जितना कमजोर चंद्रमा होगा देवी भगवती की पाठ करना है। लोग चंद्रमा को भगवान शिव से जोड़ देते हैं, वो जब है जब बढ़िया हो चंद्रमा, है ना।
सर महाविद्या पाठ इसमें कारगर होगा क्या?
हाँ, बहुत बढ़िया होगा कारगर। पर महाविद्याओं के मंत्र के साथ एक ही समस्या है। पहली बात तो उसे सोच समझ के करें, दूसरा उसे मालूम होना चाहिए कि महाविद्या साधना जब हम आरंभ करते हैं तो मुसीबत बढ़ती है।
जी।
वो चंद्रमा के दोष को काटने के लिए जब तक वो साधना चलेगी जब तक उसके जीवन को संकट बहुत बढ़ जाते हैं। अगर जैसे बच्चे ने इंटरव्यू दिया और वो इंटरव्यू के अंदर जो है उसको बड़ी उम्मीद है और सामने वाले ने भी कह दिया भाई हम आपको बड़ा सीरियसली देख रहे हैं, तो उसको उम्मीद हो गई और उसने सोचा यार ये पक्का हो जाए, बस ये ओके हो जाए, और उसने साधना शुरू कर दी।
अच्छा।
पता चला उन्होंने कहा साहब हम तो आपको बिल्कुल नहीं देख रहे सीरियसली, वो तो हमारे फलाने बंदे ने ऐसे ही बोल दिया है, तो ये भी हो जाता है। तो करें, बहुत उत्तम फलदायी है, मैं बिल्कुल भी डिस्करेज नहीं करूंगा, परंतु ये ध्यान रहे दिक्कत आ सकती है। दिक्कत से नहीं घबराना, दिक्कत से नहीं घबराना, बस लगे रहो, फिर वो साधना सारी दिक्कत खत्म कर देगी, वो अपना बढ़िया से बढ़िया काम कर देगी।
सर कौन सा उपाय, कौन सर कौन सा उपाय है जिसमें समय थोड़ा कम लगेगा?
समय कम लगे, माँ की माँ शक्ति की पूजा पाठ बहुत बढ़िया रहेगी। और दस महाविद्याओं में माँ भुवनेश्वरी जो है
जी।
वो बहुत ही बढ़िया उत्तम है। माँ भुवनेश्वरी का बीज मंत्र ही कर लो, ज्यादा बड़ा मंत्र जाप नहीं कर सकते तो।
अच्छा। जी।
माँ भुवनेश्वरी का जो बीज मंत्र है वो हरीम है,
अच्छा।
H R double E M, Hreem.
जी। जी।
Hreem बीज मंत्र माँ भुवनेश्वरी का एकाक्षरी बीज मंत्र है।
तो वैसे तो नियम ये है कि कोई भी साधना जो आरंभ करनी चाहिए एकाक्षरी मंत्रों से करनी चाहिए। एक तो एकाक्षरी आसान होते हैं क्योंकि एक ही अक्षर है उसमें, ज्यादा बड़ा नहीं होता। दूसरा गुरु से फिर बड़ा मंत्र लेना चाहिए, गुरु के माध्यम से मंत्र लेना चाहिए। माँ भुवनेश्वरी की साधना पीत वर्ण है, पीले तीन भुवनों की देवी है, ब्रह्मांड नायिका है एक प्रकार से, है ना। बहुत प्यारा स्वरूप, बहुत प्यारा स्वरूप है माँ भुवनेश्वरी का, बहुत ही प्यारा स्वरूप है, है? पूरे नव रत्नों से सजा हुआ उनका सिंहासन है, और क्योंकि भाई स्वामिनी है तीनों भुवनों की, बड़ा प्यारा स्वरूप है, करनी चाहिए साधना।
सर मेरा जो एनालिसिस है वो सही है ना? मतलब करण बालव है तो उसके लिए मून की ही साधना सही चलेगी ना सर?
नहीं, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
जी सर, धन्यवाद सर, thanks for sir.
हाँ सुनील टूटू साहब
प्रणाम गुरुदेव जी।
प्रणाम।
सर मैंने आपको वीडियो देख लिया, बाव बावेश्वर, अब करूंगा किसी दिन उस पर आपसे साथ गुफ्तगू। मैंने क्या सीखा, आपने अमिताभ बच्चन की कुंडली उसमें किया था, उसमें और था उसका। अच्छा सर मुझे एक क्वेश्चन था, ये कोई ना अ, कुंडली पेश करता है, बोलता है मेरा जॉब कब लगेगा, गवर्नमेंट जॉब लगेगा, तो एक जल्दी से अगर उनको तुरंत जवाब चाहिए, मैं क्या, क्या देखना चाहिए हमको?
ऐसी दशा को ढूंढो जो दशा आपके एफर्ट्स को बढ़ा देती है। जॉब हमेशा ऐसे व्यक्ति की लगती है जो जॉब प्राप्त करने के लिए इतना ज्यादा ललायित हो कि अगर जॉब नहीं मिले तो प्राण पखेरु उड़ जाएं।
बर्निंग डिजायर,
बर्निंग डिजायर
पैशन, जैसे तेंदुलकर को पैशन था क्रिकेट के लिए।
नहीं, passion is a different things. Passion तो आदमी दाएं बाएं कर लेता है।
अच्छा।
बर्निंग डिजायर कि नहीं मिला तो क्या होगा। जैसे एक व्यक्ति अपने गुरुजी के पास गया, क्या गुरुजी बहुत टाइम हो गया आपके पास आते आते, भगवान के दर्शन करा दो। हम तो इस चक्कर में आपके पास आए थे कि गुरुजी हैं तो भगवान से मिला देंगे, आप तीन चार साल हो गए आपके पास चक्कर लगाते, आप तो भगवान की बात भी नहीं कर रहे। उन्होंने कहा तेरी इच्छा नहीं है भगवान से मिलने की यार, मैं क्या करूं इसमें। बोला मैंने कब मना करा गुरुजी, मैं सामने से कह रहा हूं आपको। मैंने कहा अच्छा चल भगवान को मिला देते हैं। नदी थी पास में, नदी में ले गए।
नदी में गया तो बेचारा उसने कहा और गहराई में जाओ। जब उसका इतना इतना हो गया तो पीछे से गुरुजी ने गर्दन पकड़ी और सर डुबो दिया उसका। सर डुबो दिया तो बेचारे की सांस घुटने लगा, वो छटपटाने लगा। बोले यार आज तो संकट आ गया, ये है कहाँ फंस गए। तो गुरुजी यार प्राण पखेरु लेने पे आ गए, ये तो गुरु ही गलत कर लिया, ये तो यार ऐसा तो विश्वास ही नहीं था हमें। जब वो देखा कि इसके अब हालात खराब हो गए, गुरुजी ने मुंह पर कर लिया। बोला बस एक जल्दी से एक ही सवाल का जवाब दे, इस समय तुझे ऑक्सीजन चाहिए या फिर वापस करूं? कह रहा गुरुजी सिवाय ऑक्सीजन के कुछ नहीं चाहिए, बस बाहर निकालो। उसने कहा अगर नहीं मिली तो? बोला जी प्राण खत्म हो जाएंगे, बस ये समझ लो, अगर ऑक्सीजन नहीं मिली तो। बाहर ले आए गुरुजी। बोला ऐसी डिजायर तेरी है क्या कि नहीं मिले तो प्राण संकट में, अगले पल अगर ऑक्सीजन नहीं मिली तो प्राण ही निकल जाएंगे। जिस दिन तेरी ऐसी बर्निंग डिजायर होगी उस दिन परमात्मा तुझे अपने आप मिल जाएगा। That's burning desire, power of burning desire. Burning desire कुंडली का पहला भाव पैदा करता है, कुंडली का तीसरा भाव पैदा करता है, कुंडली का छठा भाव पैदा करता है और कुंडली का दसवां भाव पैदा करता है। ये भाव हैं जो आपको कहते हैं ये तो होना ही होना चाहिए, कैसे नहीं होगा। तो हमने वो महादशा, अंतरदशा, प्रत्यंतर दशा खोजनी है जिसमें पहले भाव की दशा आ रही हो, तीसरे की आ रही हो, छठे की आ रही हो, दसवें की आ रही हो। सबसे ज्यादा चांस कौन सी प्रत्यंतर दशा में होगा? छठे की दशा में। साथ में ये देखना ना भूले इनमें से ये भाव मजबूत भी है कि नहीं। नहीं, पट्ठा सिर्फ चिल्लाता है कि मुझे नौकरी नहीं मिलनी, नौकरी उसे चाहिए ही नहीं। वो चाहता है सो लूं, बढ़िया टीवी पे प्रोग्राम देख लूं, शाम को बिग बॉस देखूंगा, यार कितना बढ़िया है, नौकरी करूंगा, बॉस के पास जाऊंगा, बॉस दो बात सुनाएगा, चार काम करने पड़ेंगे, कौन चक्करों में पड़ेगा यार। और सबको कहता है नौकरी दिला दो, नौकरी दिला दो, नौकरी दिला दो। कभी कभी मन बहुत ड्रामेबाज भी हो जाता है, है ना। फिर वो बहाना भी खोजता है कि अपन किसी की गुलामी नहीं करेंगे, अपन तो खुद का धंधा करेंगे। और ये वो लोग कहते हैं जिनको पक्का पता होता है उनके बाप के पास पैसा नहीं है।
और बाप से इतना पैसा मांगेंगे कि जो बाप तो दे नहीं सकता, तो बाप भी बेचारा इसी चक्कर में लग जाता है, ओहो बेचारे को नौकरी नहीं मिल रही, बेचारे को नौकरी नहीं मिल रही, बस वो इसी चक्करों में लगे रहते हैं।
इसमें गवर्नमेंट जॉब के लिए क्या स्पेशली देखना चाहिए गवर्नमेंट का ज्यादा?
सूर्य कमजोर होना चाहिए बस, नौकरी के वो सूर्य कमजोर होना चाहिए।
कौन सा? तब गवर्नमेंट जॉब मिलेगा।
और क्या, सरकार के अधीन होना है ना, खुद सरकार बनना है कि सरकार के अधीन होना है।
हाँ।
अब भाई खुद सूर्य होगा तो राजा बनेगा, वो खुद सरकार है अपने आप में, वो नौकरी देगा कि लेगा?
हम्म, राइट राइट सर, बिल्कुल sir, hats off to you sir, बहुत बहुत।
बस तो
आज वो समझ आया ये चीज इसमें क्या है।
आ, लोग जो है सूर्य उच्च का देख करके ना बोले आईएएस बनेगा, <laughs> वो बनेगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
अरे बाप लोग, सूर्य उच्च का हो गया तो कहीं को आईएएस बनेगा। आईएएस भी तो आखिर सर्वेंट है, आखिर सर्विस में है वो।
हाँ
जहाँ शब्द सर्विस लग गया ना, इसीलिए हमारे पुरानी पुस्तकों में, पुराने ग्रंथ में छठे भाव को नौकर कहा गया है।
राइट सर।
नौकर से नौकरी बना है तो उसको अच्छा नहीं माना गया। तो इसलिए पहले हिंदुस्तान जब तक नौकरी शब्द अच्छा नहीं था, 80% जनता खेती करती थी कि नौकरी नहीं करनी, सारा कुनबा लग जाता था अपने खेत में।
हाँ
कहाँ थी बेरोजगारी? बेरोजगारी नहीं थी हमारे हिंदुस्तान में। बेरोजगारी तो जब आई है जब नौकरी आई है। सोचने वाली बात है। अरे हम छोटे छोटे थे, किसानों के हमारे परिवार वाले के सारे सुबह से शाम तक जुटे रहते, और महिलाओं को तो बेचारों को सांस लेने की फुर्सत नहीं थी, इतना काम था महिलाओं के पास, जिन्हें हम कहते थे तो बेचारी हाउस वाइफ है।
इस-
काम तो जब था, आज विदाउट वर्क है महिलाएँ, विदाउट वर्क है। इसलिए कईयों को कहता हूँ इनको भेजो काम पे, भाई साहब नहीं आन तक तो मचाएँगी मचाएँगी घर में, तो काम पे जाएँगे कुछ करेंगे।
तो मतलब यानी स्ट्रांग होना चाहिए फिर।
शनि स्ट्रांग तो उद्योगपति बनाएगा, उद्योग लगवाएगा, उद्योग लगा।
नौकरी। हाँ जॉब के लिए ना, जॉब में।
शनि सामान्य होना चाहिए साहब, शनि ज्यादा स्ट्रांग हो जाएगा तो उद्योग लगाएगा ना वो।
अच्छा, सामान्य।
हमेशा बड़ा ध्यान रखना पड़ता है कि ज्यादा पावरफुल तो नहीं हो गया, बैलेंस होना चाहिए।
सन वीक शनि सामान्य।
Shani should be yes yes.
balance. Shani सामान्य और सन वीक तब गवर्नमेंट जॉब का।
हाँ, ये हमेशा ध्यान रखना, ये सूत्र हमारे पता नहीं किन किन लोगों ने गलत सिखा दिए हैं। सूर्य को पकड़ो। एक ज्योतिषी मिला मेरे को, मुझसे कंसल्टेशन दी, तो बाद में कहता है कि गुरुजी आपकी मैं 98% बातों से बिल्कुल एग्री करता हूँ, पर अपने लड़के की दिखा रहा था, पर आपने कहा कि इसकी सरकारी नौकरी नहीं लगेगी क्योंकि इसका सूर्य ठीक है।
हाँ यस। तो स्ट्रांग।
हमने तो यही पढ़ा है कि सूर्य के अच्छा होने पर ही गवर्नमेंट जॉब लगती है। इस बात से मैं एग्री नहीं करता।
हम्म।
मैंने कहा भाई मत कर और इंतजार कर। जब उसको यही कंसेप्ट समझाया तो उसको समझ में आया, कहता पहली बार मेरी आंख खुली। अरे भाई सूर्य कहाँ लिखा है, किस पुस्तक में लिखा है कि वो नौकर है?
राजा।
पुस्तक में लिखा हो तो सबको राजा है, और राजा नौकरी काहे को करेगा भाई? राजा सीखता है, राजा नौकरी नहीं करता, सीखता है।
सर ये बहुत गुड चीज आपने बताई, ये सन का ये चीज, ये व- वही वो उल्टा लोग सोचते हैं इसका, सन स्ट्रांग तो गवर्नमेंट जॉब।
संडे के दिन मैं स- काम की बात ही बता रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है आप।
विद लॉजिक आपने बताया।
हम गुरुजी से प्रार्थना करते हैं कि गुरुजी हमारा तो सामर्थ्य नहीं, आप ही बताना विद्यार्थियों को। चलिए,
हम आप तो हमारे गुरु जी है ना, हम हम क्या आपको पता नहीं, हम आप हमारे हैं।
नहीं हमारा ज्ञान उधारी ज्ञान है, हम अपने गुरुजी से मांगते हैं। हाँ Pushpa ji
Thank you sir, thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
गुरुजी प्रणाम।
प्रणाम।
अ, गुरुजी अ, मान लीजिए मिथुन लगन की कुंडली है तो इस
ये जो छोड़ छोड़ के जा रहे हैं ना प्रश्न पूछ के, मैं नोट करता हूँ, अगली बार नंबर नहीं आने दूंगा। हाँ, ये प्रश्न पूछा और गायब, पांच बंदे गायब हो गए या प्रवचन से हो गए तो क्या क्या फायदा, हमारा तो काम हो गया। अगली बार ध्यान रखूंगा। जी पुष्पा जी।
जी मिथुन लगन की कुंडली है सर और सातवां भाव।
और याददाश्त बहुत तेज है, ये मत सोच लेना कि बंदे को याद नहीं रहता कुछ। जी पुष्पा जी।
जी अ, सर मिथुन लगन की कुंडली है तो सातवां भाव हो गया मारकेश और बाधक भी हो गया
जी जी जी
और वो, अ, मीन राशि है यानी कि गुरु उसके मी- राशि के हो गए, तो उसमें क्या उपाय करें कि अ, जो है पढ़ाई में या ज्ञान में या भाग्य में बाधा ना आए।
जी। ऐसा हो ही नहीं सकता। आप दो चीजों को अलग अलग मिक्स कर रहे हो। मारकेश और बाधकेश हर मिथुन लगन वाले के साथ गुरु ही होंगे।
जी।
पहली चीज कंसेप्ट क्लियर कर लो। उससे किस बात का ऐतराज जो परमात्मा ने भेजा है। अब आपके बाल काले बना के भेजे भगवान ने, आपने कभी कंप्लेंट की? पर जिस दिन सफेद हो जाएंगे आप एकदम से कंप्लेंट करने पहुंच जाओगे।
ये माँ ऐसे कैसे हो गया, मेरे सफेद कैसे हो गए। जो परमात्मा ने दिया है वो हमें एक्सेप्ट करना होता है। हर लगन का कोई ना कोई मारक है, हर लगन का कोई ना कोई बाधक है। तो मिथुन लगन का मारक और बाधक गुरु है। इसमें गड़बड़ क्या हो गई? कुछ भी गड़बड़ नहीं। हमने तो सिर्फ ये दे, केवल मारक और बाधक से थोड़ी बात आ जाएगी। जब वो दशा में आएंगे, जब वो एक ऐसे ग्रह की अंतरदशा में आएंगे जहां उसकी महादशा से इक्वेशन सही नहीं होगी, तो अपना मारक और बाधक का रोल निभाएंगे। ऐसे तो बेचारा पढ़ ही नहीं पाएगा मिथुन लगन का जातक, है पढ़ाई में बाधा हो जाएगी तो। और ऐसा थोड़ी है कि उसका गुरु उच्च का हो गया तो उसके हालात और खराब हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। बाधाएं केवल मारक बाधक से नहीं आएंगी। अगर पढ़ाई में बाधा आ रही है तो चौथे भाव को देखो, चंद्रमा को देखो, बुध को देखो, गुरु को देखो, पता चल जाएगा। कॉलेज की शिक्षा देखनी है चौथे भाव से देखो। दुनियावी शिक्षा देनी है, पब्लिक से कॉमन सेंस से कैसे बात करना, तो पंचम भाव देखो। उसकी मां ने क्या सिखाया है, दूसरा भाव देखो। उच्च शिक्षा देखनी है, नवम भाव देखो। सिंपल।
गुरुजी, अ, ज्योतिष देखना है कि वो ज्यो, मैं ज्योतिष सीख पाऊंगी कि नहीं। अब पांचवें भाव में राहु हो गया, ग्यारहवें भाव में गुरु केतु के साथ।
वैसे ही देखो, वैसे ही देखो। अरे कोई कहीं भी बैठे पहले भाव सीख लो। अष्टम भाव में कहते ज्योतिषी बन जाएगा। ज्योतिषी काहे को बन जाएगा अष्टम भाव से? अष्टम भाव रहस्य का भाव है, इसलिए उस सब्जेक्ट का रिलेशन है, पर ज्योतिषी बनने का रिलेशन थोड़ी है। हम सारे कहीं कहीं मित पकड़ के बैठ गए, अरे भाई लग्नेश अच्छा होना चाहिए। ज्योतिषी की केवल विद्या ग्रहण कर लेने से ज्योतिषी थोड़ी बन जाएगा आदमी। वो समझ में भी तो आनी चाहिए चीज, इंप्लीमेंटेशन समझ में आना चाहिए। अब मान लो आप जिस तरह से अलग अलग क्वेश्चन पूछ रहे हो, आप किसी और टीचर के पास फंस के देखो, पता चल जाए उसको अपने अष्टम का पता चल जाएगा बेचारे को उसी दिन। हाँ, अगर उसका लग्नेश ठीक नहीं हुआ ना, मामला गड़बड़ हो जाएगा। हमारी क्लास में भी कुछ स्टूडेंट हैं जो बाहर से पढ़ पढ़ के आए, उनके भी वीडियो आते हैं, मैं देखता हूँ अरे ये तो हमारा ही वाला ही है, कोई भेजता है अरे ये तो हमारे वाला ही है, है? फिर मैं देखता हूँ, फिर मैं उससे क्वेश्चन पूछता हूँ कभी कभी, वो नहीं बताता मैं उसको, अरे मगर ले इसको तो इतना भी नहीं पता। हम्म, कोई बात नहीं, डीप क्लियर करना जरूरी है। आपको अच्छा ज्योतिषी बनना है, लगन अच्छा होना चाहिए। आपको अच्छा ज्योतिषी बनना चाहिए, आपके ऊपर गुरु की कृपा होनी चाहिए।
आपको अच्छा ज्योतिषी बनना है, आपकी आत्मा अच्छी होनी चाहिए, यानी सूरज अच्छा होना चाहिए। आपके पास रिसर्च करने की पावर होनी चाहिए, तो आपका राहु अच्छा चाहिए। पॉइंट समझे कि नहीं समझे?
जी सर।
आपका इंट्यूशन होना चाहिए, तो आपका केतु अच्छा होना चाहिए। अगर ये चार ग्रह सूरज, गुरु, राहु, केतु किसी के भी अच्छे हैं और पहला भाव ठीक है तो बन गए ज्योतिषी। थोड़ा सा चाकू भी साथ में रखना है तो बुध अच्छा होना चाहिए, मीठा बोल करके काटना है तो फिर बुध अच्छा होना चाहिए। हाँ, अरे विशाल जी तो पैसे वाले आदमी है, पकड़ा दो, है ना, फिर ऐसा भी होना चाहिए। और ऐसा नहीं है तो भी अच्छे आप ज्योतिषी बन जाओगे, बुध अच्छा नहीं भी है तो। पर बुध सामान्य जरूर होना चाहिए, कमजोर नहीं होना चाहिए। अगर बुध गड़बड़ा गया तो कॉमन सेंस ही गड़बड़ा जाएगी, समझेगा क्या, समझाओगे कुछ समझेगा कुछ, फिर आदमी सामने वाले के साथ ट्रीटमेंट ठीक नहीं देता। हमारा उद्देश्य है सामने वाले को टेंशन में नहीं डालना, डिप्रेशन में नहीं डालना। आपका उद्देश्य है उसको सॉल्यूशन प्रोवाइड करना, उसको राहत देना। और अगर वो बेचारा उल्टे सीधे परिस्थिति में आया ना तो उसकी कमियां ज्यादा नहीं गिनवानी। जब वो सामान्य हालत में हो, जब बताओ दूसरे तू निकम्मा है एक नंबर का, तो मैं तो ऐसे ही करता हूँ। फिर मैं बताता हूँ तुम्हें तू खुद निकम्मा है एक नंबर का। पर वो अगर डिप्रेशन में आता है, स्ट्रेस में आता है, तो हम उसको वो बात ही नहीं करते फालतू कि तेरा मंगल बद है फलान। अरे कई आदमी डिप्रेशन में चले जाते हैं ये सुन के ही। अब कईयों ने, ज्योतिषियों ने बता रखा है तेरा ये ग्रह भी बढ़िया, वो भी ग्रह बढ़िया, वो बेचारे अच्छे अच्छे योग बना के बैठे हुए होते हैं। बने रहने दो, आपने सिर्फ वही बात करनी है, उसी योग को तोड़ना है जो, जो आपके ऊपर आफत डाल दे है कि साहब मैं राजा क्यों नहीं बनाऊं, राजयोग बना हुआ है मेरा। फिर उसको बताना भाई ये राजयोग नहीं है, ये फलित नहीं हो रहा है। फिर आपकी अब ये थोड़ी हो दाएँ बाएँ के भी सारे तोड़ दो, आप उठा करके सारे बम फोड़ दो उसका, बेचारे का दिमाग खराब हो जाएगा कि कहाँ ज्योतिषी के बाद टकरा गया, पैसे भी ले लिए, दिमाग भी खराब हो गया। ऐसा नहीं करना।
ठीक है, हाँ, तो ये बड़े मानसिक हालात को भी देखना है। तो शिक्षा देखो, मारक और बाधक शिक्षा में ऐसा नहीं होता। हाँ, मार्केश बाधकेश चौथे भाव में बैठ जाए तो समस्या आ सकती है, क्योंकि नियम है मारक ग्रह बाधक ग्रह जिस भाव में बैठेंगे उधर बाधा पहुंचा सकते हैं। अब ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं कि पहुंचाएंगे पहुंचाएंगे, पहुंचा सकते हैं। अब हो सकता है कि कोई व्यक्ति गुरु कृपा में बैठा हो, भाई भक्ति में भी तो शक्ति है, ज्ञान में भी तो शक्ति है। तो ऐसा नहीं है मनुष्य को जब इस संसार में भेजा तो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन देने की भी सामर्थ्य मनुष्य के पास भेज दी भगवान ने। भगवान बहुत वास्तव में दयालु हैं, है? उसने जब आप इस संसार में आए तो शरीर को इम्यूनिटी प्रदान की, साथ में पिता के रूप में देवता भेज दिया, जो बेचारा अपने ऊपर ही बोझ उठाए घूम रहा है जब से पैदा हुआ बच्चा, ना ना भाई मुझे तो बच्चे के लिए करना, ना भाई मुझे बच्चे, अब वो चाहे अनपढ़ है चाहे पढ़ा लिखा है, कोई मायने ही नहीं है, उसके सर पे बोझ है। देवता का मतलब कौन? देने वाला। तो वो देता कौन है? पिता ही तो देता है, और कौन देता है? और बेचारा जैसा भी देता है वो दे रहा है, तो वो तो देवता हो गया। और जिसकी आंचल के पीछे हम छुप जाते हैं कोई भी कसूर करके, वो तो देवी हो गई, वो हमारी माँ है। कोई गड़बड़ कर दो बच्चा जाके माँ के पीछे छुप जाएगा, वो मतलब बाप तो खुद ही जूत मार दे, कोई भरोसा नहीं, <laughs> माँ के पीछे जाके छुप जाओ, माँ फिर भी देखती है, है? <laughs> काफी हद तक कंपनसेट कर देती है गलतियों को। पिता का क्या भरोसा, पिता तो चेहरा देखती समझ जाएगा साले ने गड़बड़ करी है, कोई और मारे उससे पहले दो जूत वही मार देगा, है? तो वो देवी स्वरूप हमारी माँ बाप भेजे हैं हमारे साथ इस धरती पर, तो भगवान ने सारी व्यवस्था करके भेजी है। अगर मारक बाधक कहीं गलत जगह बैठ भी गए तो हमारे पास ऑप्शंस बहुत है, बहुत ऑप्शंस है। वो बात अलग है कि हम ऑप्शंस को अवेल करते हैं कि नहीं करते, दैट्स अ डिफरेंट मैटर। हाँ सानू दत्ता,
हाँ सर।
धन्यवाद गुरु।
सर मैं मैं आपका आर्ट ऑफ प्रेडिक्शन का छात्र हूँ एंड बहुत कुछ सीखा हूँ। सर मेरा थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा है अ, दो तीन चीज तो जिसके कोई भी भाव को अगर फलित कर रहा हूँ उसका अगर भाव भावेश कारक तीनों ही अच्छा हो जाए तो चलो फलित अच्छा है, तीनों ही नेगेटिव हो जाए तो फलित अच्छा है। अब तीनों में से दोनों खराब हो जाए तो बोलेंगे कि अ- उतना अच्छा नहीं है। बट प्रेडिक्शन का नेचर कैसे चेंज होगा? जैसे मैं एक उदाहरण दे रहा हूँ, कुंभ लगन है, अगर स- लग्नेश जाके,
देखो तीनों चीजें सानू अलग अलग है। मैं एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ, विवाह के एग्जाम्पल से समझाता हूँ कि सप्तम भाव से विवाह देखा, ने कहा भाव बहुत अच्छा है,
हाँ। हम्म।
ठीक है।
फिर हमने कहा भावेश भी बहुत अच्छा है।
हम्म।
अच्छे का मतलब सप्तम का स्वामी अच्छी जगह बैठ गया। अब मान लो उसको हम चौथे भाव में बिठा देते हैं, अपने से दसवां बैठ गया, अच्छा बैठ, चलो वो भी थोड़ा गड़बड़ कर देगा, पंचवें में बिठा देते हैं, लाभ भाव में बिठा देते हैं, बहुत अच्छा हो गया।
हाँ ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
परंतु कारक शुक्र पिट गया। इसका मतलब क्या हुआ?
हम्म।
<coughs> इसका सिंपल सा मतलब है, शादी आपकी अच्छे घर परिवार में होगी, अच्छे ससुराल मिलेगा आपको, पर क्वालिटी ऑफ वाइफ वो मामला गड़बड़ हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
शुक्र आपकी पत्नी है, जितना अच्छा शुक्र होगा उतना अच्छे गुण आपकी पत्नी में होंगे।
हम्म। हम्म।
नेचर
अच्छा ओके। हम्म।
और घर को संभालने की, घर में बरकत पैदा करने का ज्ञान आपकी पत्नी में होगा।
हम्म।
पुरुष का शुक्र क- पिट गया,
हम्म।
पुरुष का शुक्र पिट गया तो पत्नी में वो ज्ञान नहीं होगा, घर में बरकत कैसे लानी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर बस वो डिमांड ही डिमांड करेगी, उसको कोई लेना देना नहीं पति के हालात खराब है, कि बेचारे की बनियान में भी चार छेद हो रहे हैं वो नहीं देखेगी।
हम्म, हाँ।
वो कह रहे कि एक साल से साड़ी नहीं आई, पड़ोसन साड़ी पहन पहन के चार बार दिखा गई, आज तो तू नहीं या मैं नहीं। तो वो शुक्र का काम है। अब मान लो सप्तम भाव गड़बड़ा गया, सप्तमेश गड़बड़ा गया, दो गड़बड़ा गए, पर शुक्र अच्छा हो गया।
हम्म।
इसका क्या मतलब हुआ? इसका सिंपल सा मतलब है, ना ससुराल अच्छी मिली, ना पत्नी जैसे परिवार से आनी चाहिए थी वो मिला, पत्नी को कोई बढ़िया ज्ञान वगैरह कुछ नहीं मिला, पर जब वो आपके घर में आई वो देवी स्वरूप बन के आई।
हम्म।
प्लस अब आपकी उससे नहीं बनेगी, पर वो लड़की जो है, वो जो महिला है, वो इतनी अच्छी है, इतनी प्यारी है कि वो घर बसाने का भरसक प्रयास कर रही है, और तुम गधेपन में घर तोड़ने का भरसक प्रयास कर रहे हो। तुम कभी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करोगे तो वो तुम्हें माफ भी कर देगी, क्योंकि उसको घर बसाना है, घर में बरकत पैदा करनी है। और एक दिन इंसान खुद महसूस करेगा, यार मेरी वाइफ तो देवी है, मैं ही गधा हूँ। आप समझ गए क्या हुआ? क्योंकि शुक्र, उस शुक्र की क्वालिटी,
हाँ सर। हम्म।
कारक डिसाइड द क्वालिटी।
ओके।
क्वालिटी क्या है? अब मान लो इसको लड़की के केस में ले लो, महिला के केस में ले लो।
हम्म।
महिला का केस क्या होगा, वहाँ पे जुपिटर हो जाएगा।
हम्म।
अब महिला का जुपिटर गड़बड़ा गया, इसका मतलब पति की क्वालिटी गड़बड़ा गई।
हम्म।
हम्म।
पति, अब मान लो पिताजी ने तो देखा यार लड़का वाले बड़े अच्छे हैं, बड़े पैसे वाले हैं, बड़ी बिल्डिंग, बड़ा मकान, बड़ा कोठी, बड़ा नौकर चाकर सब देख लिया उसने, व्यापार देख लिया, पर गुरु लड़की का अच्छा नहीं है। तो उसको ससुराल तो अच्छा मिला, रुपए पैसे की कोई कमी नहीं मिली, खाने पीने की कोई कमी नहीं है, पर पति में कोई ना कोई ऐब है। अब वो ऐब का मतलब समझो, ऐब की डेफिनेशन समझ लेना यहाँ पे। ऐब दारू पीना नहीं है, ऐब की डेफिनेशन है उस लड़की को जो ऐब पसंद नहीं है वो उसके अंदर है।
हम्म।
लड़की को अगर दारू पीना पसंद नहीं है तो उसमें दारू पी लेगा, उसको इधर उधर घूमना पसंद नहीं है तो वो वही करेगा। तो लड़की के अनुसार क्वालिटी ठीक नहीं है।
ठीक है।
Quality is a relative term which vary person to person,
hmm हम्म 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 हम्म।
और quality means fit for use, जो इस्तेमाल की जा सके ढंग से वही क्वालिटी है।
ठीक है। ठीक।
और क्वालिटी तो रिलेटिव टर्म है भाई। हो सकता है आपको जिस गिलास में पानी पीते हो वो गिलास ही ढाई सौ रुपए का है, हो सकता है मैं जिस गिलास में पानी पी रहा हूँ मेरे हिसाब से तो दस रुपए वाला भी बढ़िया है।
हम्म।
क्वालिटी तो रिलेटिव टर्म, ये मैटर नहीं करता मेरी जेब में कितना पैसा और आपकी जेब में कितना पैसा है। हो सकता है आपको लगे कि यार ये तो नेचुरल चीज है, आजकल तो दारू पी ही लेते हैं, पर लड़की को नहीं पसंद, उसने ख्वाब देखा कि दारू पीने वाला तो मुझे चाहिए ही नहीं।
ठीक है।
अब ये मुद्दा नहीं, आप ये नहीं कह सकते तेरा बाप भी तो पीता है, तेरा भाई भी तो पीता है। अरे भाई उसको पीता है पर उसको चिढ़ है। वो, वो कहती है बेशक मेरा बाप पीता है, मेरा भाई पीता है, पर मुझे ऐसा नहीं चाहिए, ऐसा आइटम मुझे नहीं चाहिए, क्योंकि उसने बचपन से देखा।
हम्म।
शुक्र की गड़बड़ क्या है, उसने बचपन से ख्वाब देखा है, भरी जवानी में ख्वाब देखा कि उसकी वाइफ ऐसी होनी चाहिए, वो ऐसी नहीं है। इस शुक्र का रंग रूप से कोई लेना देना नहीं है, ये वहम मत पालो कि शुक्र अच्छा होगा तो पत्नी एकदम गोरी चिट्टी रंग रूप में आएगी। नहीं भाई, वो तो नवमांश डिसाइड करेगा। जो नवमांश के सप्तम भाव में ग्रह बैठा होगा वो डिसाइड करेगा, उसके लगन में जो बैठा होगा वो डिसाइड करेगा पत्नी का रंग रूप कैसा आएगा।
बट अपने पसंद का होगा कि नहीं वो डिसाइड करेगा शुक्र।
शुक्र शुक्र डिसाइड करेगा ओनली क्वालिटी ऑफ वाइफ, और गुणों के अंदर रूप नहीं होता, गुण का रूप नहीं होता। आप बहुत टैलेंटेड आदमी है, बताओ तो आपके रूप को कौन देख रहा है?
कौन देख रहा है? अरे मेरे रूप को कौन देख रहा है भाई? कोई नहीं देख रहा है। आप लोग बैठे हो तो मेरे टैलेंट के का वजह से बैठे हो। किसने कहा अरे यार गुरुजी तो यार इतने स्मार्ट तो नहीं है यार, ऋतिक रोशन टाइप तो बिल्कुल भी नहीं है, कोई इनका कोई वो नहीं। कौन देख रहा है? कोई नहीं देख रहा है। गुणों के सामने रूप फेल है,
हाँ, एक ठीक है।
पर रूप के साथ गुण जरूर चाहिए, केवल रूप काम नहीं करता।
हम्म, एकदम।
तो जब हम कारक की बात करते हैं तो कारक मीन्स वो जो गुण वो कारक कैरी कर रहा है कि नहीं कर रहा है।
हम्म। हाँ।
कई बार कारक तो है पर कैरी ही नहीं कर रहा वो।
ठीक है।
दैट्स इट, इतना होता है और कुछ नहीं।
बट सर एक एक्चुअली क्या हुआ, मेरे पास एक चार्ट आता है कर्क लगन की, चंद्रमा अष्टम में जाके बैठ गया है
ठीक है,
राहु के साथ।
ठीक है।
तो फिर भी मैं देखूँगा क्योंकि वो जो राशि है उसके हिसाब से मुझे लगा कि उतना पीड़ित नहीं है। बट भावेश हम्म, मेरा चला गया है कुंभ, शनि डेबिलिटेड हो गया है दसम में।
हम्म।
वो मुझे लगा कि पीड़ित है, बट इसका फल मुझे एग्जैक्टली ये समझ में नहीं आया कि अ, कैसे इसको इंटरप्रेट करूँ फलित में।
आप लगन को देख रहे हैं कि दसम को देख रहे हैं वो बताओ पहले।
हम्म। मैं अम, ये देख रहा था कि चंद्रमा, इधर चंद्रमा का पोजीशन को मैं ये देखूँ कि ये खराब है कि अच्छा है, क्योंकि भावेश अष्टम भाव तो खराब हो गया मेरा, मैं- क्योंकि उसका भावेश डेबिलिटेड हो गया, बट उधर अच्छा ग्रह मिल गया उसको चंद्रमा।
हम्म। डेबिलिटेड कैसे हो गया? पहली बात तो देखना है कि लग्नेश अष्टम में गया,
हम्म।
अब अष्टम खराब है। फिर ये देखना है लड़का है या लड़की है।
ओके।
तुम कहते हो जी मैं तो लड़का हूँ, लड़के हो तो खराब हो गया चंद्रमा, पर लड़की हो तो सीन ही बदल गया, फिर तो रानी लक्ष्मीबाई बन जाओगे।
हम्म। हम्म।
लड़के हो तो घबराते रहोगे, एंग्जाइटी के शिकार हो जाओगे, छोटी छोटी चीजें परेशान करेंगी, वो एक्स्ट्रा इमोशनल हो जाओगे, छोटी छोटी बातों पे रोने लगोगे, फिल्म को देख के ही रोना आ जाएगा। फिल्म में कोई इमोशनल सीन हो गया रोने लग जाओगे बैठ करके, अरे बाप रे कहाँ फंस गए, है ना। तो भाई देखा ही नहीं जाएगा कोई गड़बड़। ऊपर से राहु जी बिठा दिए, राहु ने और भी बेड़ा गर्क कर दिया। अब राहु बिठाने का मतलब है दिमाग पे राहु बैठ गया। ये मत सोचो चंद्रमा के साथ ही बैठा है, ये सोचो दिमाग पे भी बैठ गया।
दिमाग पे रहा। हाँ।
बस सिंपल है। अब इसमें इससे ज्यादा डेफिनेशन क्या चाहिए?
हाँ, उसको कैंसर हुआ है <laughs> उसी वजह से मेरे पास आया था। बट मैंने उसको बोला कि मतलब मैं तो मुझे लगा नहीं ठीक होगा।
क्या नहीं लगा कैंसर?
क्यों- कैंसर, हाँ, क्योंकि
कैंसर हुआ ही इसलिए।
कैंसर से कौन जीतता है? मजबूत आदमी जीत जाता है। अब वो नाम सुन के ही उसके हाथ पैर फूल गए तो फिर क्या करेगा? उसको क्या दब के मार एक्सरसाइज, दंड मार, जोश भर दिया करो ऐसे में ना। आ, दंड मार एकदम खींच के ले तो अब तक क्या नहीं कर पाया है, तेने बॉडी बनाई? कहता नहीं बनाई। कहते जा जिम में ज्वाइन कर, स्मार्ट बन, है फर्स्ट क्लास, दिमाग में ही मत डाल, ठीक हो जाएगा।
हाँ।
इम्यूनिटी का ही तो खेल है सारा।
हम्म। ठीक है।
इम्यूनिटी बढ़ा बढ़ा दो उसकी।
ठीक है।
चलिए, थैंक यू।
ठीक है, thank you. Thank you sir.
हाँ ऋषभ जल्दी बताओ, लेट हो गए आज।
जी राधे राधे सर, मुझे ना दो तीन डाउट्स हैं। अब सबसे पहले तो मैंने आपकी क्लास, हाँ जी एक डाउट था।
दो तीन नहीं, बस एक ही डाउट बोलो, बहुत टाइम हो गया।
मैंने ना आपकी क्लास ज्वाइन करने का कॉल किया था, बट आई थिंक आपका जो कोर्स है, मैंने lal kitab course पूछा था, वो बहुत आगे बढ़ गया है आपका कोर्स। मैं ज्योतिष का ऑलरेडी पहले से स्टूडेंट हूँ, तो मुझे ना lal kitab में बहुत इंटरेस्ट है। अब जैसे lal kitab में मुझे एक कॉन्सेप्ट जानना है, जैसे कि- जिस घर की रश्मियों को हम दूसरे घर में पहुंचा देते हैं। आपने एक यूट्यूब पे वीडियो भी डाली थी, मैंने वो पूरी देखी थी। मुझे एक डाउट है, जिस घर का वो पक्का घर होता है, क्या हम उसी में पहुंचा सकते हैं या जहाँ पे उसकी दृष्टि जा रही है, या कहीं पे भी पहुंचा सकते हैं?
कहीं पे भी पहुँचा सकते हो आप।
अच्छा, कहीं पे भी पहुंचा सकते हैं। अब जैसे मेरा जो है ना, मेरा तुला लग्न का चार्ट है अगर,
पक, पक्के पक्के घर में पहुँचाने की जरूरत ही नहीं पड़ती।
हाँ जी, जैसे मेरा ना अ, अगर आप नॉर्मल कुंडली के सा- लग्न कुंडली के हिसाब से चलो, मेरा तुला लग्न का चार्ट है और उसमें मरकरी मेरा नौवें घर में बैठा है। अब lal kitab के हिसाब से वो अच्छा नहीं माना जाता मरकरी नाइन्थ हाउस में। बट अगर आप
मरकरी अच्छा नहीं, गलती तो आप कर रहे हो ना ऋषभ। मेरा हमारी ऐप डाउनलोड कर लो, उसमें जो हमारी पुरानी जितनी भी क्लासेस के वीडियोस हैं, सारे कोर्सेज उसके अंदर हैं, उसको पक्के तौर से देखो।
हम्म, हम्म, हाँ जी।
यहाँ पर बुध खराब नहीं हुआ, यहाँ पे गुरु खराब हो गया। ठीक है।
गुरु गुरु मेरा एट्थ हाउस में है।
अब भाई कहीं हो, गुरु कहीं बैठ जाओ आप, चाहे नौवीं में बिठा लो, कहीं बिठा लो, जहाँ अच्छा लगे लगन पे बिठा लो, पर गुरु खराब हो गया।
तो उसको हम ठीक नहीं कर सकते जैसे हम अ, lal kitab का कॉन्सेप्ट है एक घर के।
मैंने तो बोला ही नहीं कि ऋषभ हम ठीक नहीं कर सकते।
हाँ जी।
मैं तो कह रहा हूँ व्यक्ति में हिम्मत चाहिए, सब कुछ ठीक कर सकता है।
हाँ जी, तो वो थोड़ा सा मुझे ना डाउट है कि कैसे करें। अब जैसे मैंने वर्षफल कुंडली बनाई थी, तो वर्षफल कु-
डाउट इसलिए है ऋषभ, नहीं आगे बढ़ रहे हो, आ, इतना समय नहीं है, सिंपल सी बात है।
हाँ जी।
डाउट इसलिए क्योंकि सीखा नहीं है। आप, मुझे नहीं पता आप कहीं से भी सीख के आए होंगे, पर डाउट आपके इतने सारे हैं कि आपको बेसिक कंसेप्ट भी नहीं समझ में आया अभी तक, इसीलिए डाउट है।
हाँ। हम्म,
तो मैं आपसे जितनी देर बात करता रहूँगा करता ही रहूँगा, क्योंकि डाउट पे डाउट आता ही जाएगा।
जी जी जी।
और वैसे ही अब तो आपने मुझे बता दिया कि बुध नवम में बैठा है, तो ये तो एंडलेस टॉपिक चलने वाला है, मुझे पता है, है ना।
हाँ जी। <laughs> जी।
हाँ सिद्धार्थ जी।
प्रणाम गुरु जी।
प्रणाम।
गुरु जी, जैसे मेरा एक बड़ा सिंपल क्वेश्चन था कि जैसे बाकी सॉफ्टवेयर्स अवेलेबल है वैदिक के लिए जो फटाफट कैलकुलेशन करके दे देते हैं और हमें सिर्फ उसके बाद आगे का कार्य करना होता है, तो क्या lal kitab के भी कुछ सॉफ्टवेयर आते हैं जो हम यूज कर
जरूरत काहे की है? lal kitab में बदला ही क्या है? लगन कुंडली को नंबर बस मेष लगन की बनाना, जो भी कुंडली अवेलेबल है। सॉफ्टवेयर क्या है मेरे पास ही नहीं है आज तक। सिद्धार्थ जी झूठ नहीं बोला, मेरे स्टाफ से कभी पूछ लेना, मेरे पास मैंने आज तक lal kitab का सॉफ्टवेयर नहीं देखा है।
सकते हैं? लेकिन जैसे वर्षफल बनाना होता है कुंडली और वो उसमें,
हाँ, तो आप कोई भी किताब ले लो, कोई किताब ले लो, मैंने एक पतली सी किताब ले रखी है, कहीं से परचेज कर लो, कोई सी एक कोई भी किताब, हर एक में वर्षफल आएगा ही आएगा।
अच्छा,
lal kitab सौ रुपए की खरीदोगे तो भी वर्षफल आएगा उसमें, पांच सौ रुपए की लोगे तो भी वर्षफल आएगा, हजार रुपए की वर्षफल हर lal kitab में आता है।
और
कोई भी एक किताब खरीद लो, वर्षफल आ जाए। पर किताब साथ नहीं है।
और सर ठीक है। अच्छा सर, ये बताइए कि ये चंद्र कुंडली भी बनानी पड़ती है फिर lal kitab के लिए?
काहे की बनानी है, जहां पे चंद्रमा बैठा उसी को पहला भाव बना लो, बस हो गई चंद्र कुंडली।
अच्छा, वो,
हेलो, बस कहाँ सॉफ्टवेयर चाहिए कहाँ आपका?
ठीक
आप पैसा हम नहीं लगवाएंगे सिद्धार्थ जी, आपने Astro Pathshala ज्वाइन की है, चिंता काहे को करते हो।
ठीक
ये वो करते हैं जिन्होंने lal kitab तो उनके पास स्टूडेंट तो उनको मिलते नहीं, फिर उन्होंने सॉफ्टवेयर भी बेच लेते हैं वो, और लिया है कि जी वो, वो अपने कईयों को बांट देंगे अपने, ठीक है, उनसे अपना वसूल कर लेंगे, है ना।
समझ गया।
तो गुरु चंडाल योग वाले गुरु भी तो कई बैठे हैं ना मार्केट में,
ठीक ठीक है।
तो आप चिंता ना करें, कोई सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं। मैं तो उल्टा बोलता हूँ भाई साहब, कहीं कोई कोई सॉफ्टवेयर मत लो, किताबों के ज्यादा चक्कर में पड़ो मत, एक आधी कोई वर्षफल के चक्कर में पड़ना है तो कर लो, नहीं हमारे स्टाफ से बोल देना वही वर्षफल का पूरा डिजिटल हमने बनवा रखा है, वो वो आपको भेज देंगे, दो मिनट लगेंगे, अपना खोलो मोबाइल में तुरंत वर्षफल आ जाएगा, है ना। मैं तो मेरी आदत नहीं है डिजिटल देखने की, तो मैं थोड़ा किताब रखता हूँ साथ में, तो सॉफ्टवेयर में कुछ नहीं, वो चक्कर में मत पड़ो। बाकी इच्छा आपकी है, आप यूएसए में रहते हो, खर्च भी कर सकते हो। इंडियन आदमी ये सोचता है कि यूएसए में बैठा है तो ज्यादा खर्च कर सकता है।
सर आपके मुंह में घी शक्कर में रहता तो हिंदुस्तान में पता नहीं आपने यूएसए क्यों बोल दिया, बट आपने बोला तो हो सकता है जाना होगा।
नहीं नहीं, चलो, हाँ हरी जी
गुरु जी प्रणाम।
प्रणाम।
एक्चुअली थोड़ी रिसर्च एक्सटेंसिव चल रही मसनोई को लेके, एंड अधिकतर ये होता है कि वैदिक जब अपन ऑब्वियसली हमारे काफी सारे स्टूडेंट्स हैं जहाँ पे वैदिक करते हैं, नवमांश बोलते हैं, ये बोलते हैं। ऑब्वियसली मेरा तो lal kitab से बैकग्राउंड है अभी तक, तो, तो मुझे मोटा मोटा ये समझ में आया कि तीन चीजें अपन देखते हैं, एक तो इच्छा शक्ति, मन और आत्मा। और मसनोई के जो ग्रह को आप साथ में मिलाओगे तो आप नवांश के रिजल्ट जो भी D nine, D one, Am I correct? तो तो अधिकतर ये देखा जाता है कि मसनूई कुंडली को पॉजिटिव बना देती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
I mean is it true? और और ये जो, जो छुपी
नहीं, ये पूरी तरह तो सत्य नहीं है क्योंकि वो नेगेटिव भी बना देती है। कल को शनि चंद्रमा की मसनूई बन गई तो वो आपके केतु को भी नीच का कर देगा।
जी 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 जी
तो वो ऐसा कहना ठीक नहीं, पर हाँ ये कहना ठीक है कि जो नवमांश में जाके हम देखते हैं, डिविजनल चार्ट्स में देखते हैं, वो चीज जो है आपको आपके डी वन चार्ट में अवेलेबल है lal kitab में।
जी जी।
मसनूई एक ऐसा कंसेप्ट है, अब तो मेरे को बड़ा कॉन्फिडेंस से कहने लग गया कि जो टीचर्स को 98% टीचर्स को नहीं आती है।
नहीं।
अब ये देख कर जो समझे होंगे वो अपने ही वीडियो हमारे ही देख के ब- समझे होंगे। अब मैं देख रहा हूँ जो पुराने पढ़ा रहे थे, अब उनमें हमारी भाषा शामिल हो गई है, तो मेरी तो शब्द ही अलग है, है ना।
गुरु जी आपकी वीडियो सारे कॉपी कर रहे हैं। जी जी
ऊपर से हम हरियाणवी कहीं बोलते वो पकड़े जाते हैं, तो समझ जाते हम, हैं। तो ये निश्चित रूप से ये हमारे गुरु कृपा है जो मसनूई को हम समझ पाए और आपको समझा पा रहे हैं,
जी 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 गुरु जी।
बाकी उनको समझ से बाहर है और वो डिविजनल चार्ट्स की कमी को ही पूरा करते हैं।
तो would it be fair to say कि अगर lal kitab सीख ली तो वैदिक, कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, सीखना नहीं चाहिए, नहीं सीखना चाहिए, बट
नहीं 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 नहीं, मैं तो कहता हूँ सब कुछ सीखो, मना नहीं करता मैं कभी भी, बट मैं तो वो कह रहा हूं कि सीखा कुछ भी नहीं और दूसरे में शिफ्ट हो गए।
जी।
मेरा विरोध इस चीज का है।
ओ
lal kitab सीखी नहीं और वैदिक में घुस गए, वैदिक सीखा नहीं लाल, अरे ला वैदिक सीखते सीखते दिमाग में अरे रामलाल तो lal kitab सीख रहा है, उसने तो चार उपाय बता दिए, मुझे तो अभी तक पता ही नहीं है एक भी उपाय।
समझ
यार ये वैदिक वाला तो उपाय की बात ही नहीं कर रहा है।
जी। हाँ
और इन्हें तो फटाफट कहा टोपी लाल रंग की पहन लो, सफेद रंग की पगड़ी पहन लो, चांदी के चकोर टुकड़े दबा दो, पड़ोसी के जा करके ये कराओ वो कराओ, यार मस्त काम है, यहाँ तो उपाय मिल ही नहीं रहे। क्योंकि उसको जल्दी है कि मैं अपना काम धंधा कब शुरू करूंगा।
समझ गया।
और उसको लगता है यार काम धंधा शुरू करना तो उपाय तो बोलना पड़ेगा, उपाय बोलना पड़ेगा तो उपाय तो lal kitab में, अब वैदिक में दुनिया भर के उपाय हैं, पर तू पहुंच तो सही। वो पहुंचा कहीं नहीं और बाद में कहेगा अरे lal kitab ज्यादा आसान है। अरे तूने वैदिक कहां सीख लिया,
हाँ।
वैदिक भी आसान है। इस बार मैंने डिविजनल चार्ट्स को इतने आसान तरीके से पढ़ाया, मार्केट में अवेलेबल नहीं इतने आसान तरीके से हर डिविजनल चार्ट्स।
वो अब हमारी ऐप पे आ गए हैं। ऐप जो नई डिविजनल चार्ट्स की है वो वहाँ से भी सीख सकता है, ऐप के थ्रू भी ले सकता है। बट उसको कैसे मैं मुश्किल मान लूँ भाई?
सर ऐप पे नहीं दिखा रहा है, मैं ढूंढ रहा हूँ सर, नहीं दिखा रहा है ऐप पे।
नहीं नहीं, वो नाम, नाम मैं अभी म- बच्चे को बोलता हूँ किस नाम से डालती है, थोड़ा नाम नूम ना चेंज करो, डिविजनल चार्ट्स के नाम से होगा।
जी।
नहीं ये मैं आ, लिंक भेज देंगे।
डिविजनल चार्ट ढूंढे सर, नहीं मिला मुझे, मैंने मैं तो ढूंढता रहा।
अरे डिविजनल चार्ट जो है विशाल जी के पास भेजना है ना, ऐप में से अभी आ जाएगा लिंक आपके पास, है ना।
Thank you sir, thank you sir.
सर वो भे- भेज दीजिए, हम हमें भी भेज दिए, मैं भी इंटरेस्टेड हूँ। अ, सर एक और चीज, आपका लाइव क्लासेस है।
तानू दत्ता जी को भी भेज दीजिएगा। तो ये कह देना, ये सिर्फ जब ही हमारे डाउट्स रहते हैं जब हमने कोई भी टॉपिक को क्लियर नहीं किया होता है और आधे अधूरे ज्ञान के साथ हम भटक जाते हैं ना, वो गड़बड़ है। और कई लोग जाते हैं कि केपी सीख लो जी, सीख लो भाई, केपी में कोई बुराई नहीं है, वो भी एक टेक्निक है, बहुत प्यारी टेक्निक है, सीखो।
हाँ
फिर केपी कहते जी हमने केपी सीखी हुई है पर आपसे पूछना चाहते हैं। भाई फिर मुझसे क्या पूछना चाहते हैं बताओ, जब सीखी है तो पूछो, क्या पूछना है। पता चलता है केपी भी नहीं समझ में आई, क्योंकि पर्सन के बोलते ही हमें समझ में आ जाता है कि इसको कितना समझ में आ गया है। हमारे पास कुछ चमत्कार थोड़ी है, बट उसके क्वेश्चन <laughs> बोलते ही समझ में आ जाता है समझ में क्या आया है। तो उनको केपी भी नहीं आती। तो मैं कहता हूँ भटको मत, मेरा विरोध भटकने से है। अब भाई मैं खुद आपके सामने एग्जाम्पल हूँ, मैं वैदिक भी पढ़ा लेता हूँ, मैं lal kitab भी पढ़ा लेता हूँ।
जी।
आप किसी टॉपिक पे बुलवा लो, वास्तु पे बुलवा लो, न्यूमरोलॉजी पे बुलवा लो, किसी पे भी बुलवा लो, केपी पे बुलवा लो, जैमिनी पे बुलवा लो, आप किसी पे भी शुरू हो जाओ।
पामिस्ट्री।
तो इसका मतलब हमने जब सीखी है तो मैं इस चीज का विरोध कैसे करूँ?
सर इतने सारे कैसे एक ही मतलब वैदिक सिर्फ खत्म करने में समझ में आने में बहुत टाइम होता है, बहुत कंफ्यूजन रहता है वैदिक।
मैंने क्या कहा, हम तो बताते ही नहीं, हमारे गुरु जी की कृपा है, ठीक है ना।
सही।
हाँ, लगे रहो लगे रहो, छोड़ो मत। लोग छोड़ देते हैं, लोग बीच में रूट बस भगदड़ मचा देते हैं, वो, वो दिक्कत है। अब जैसे मैं किसी को कह दूँ मैंने चार पाँच भाव करा दिए और मैं को बाकी के तुम कर लो, कई स्टूडेंट के दिमाग में वही अटक जाता है, बाकी के नहीं। अरे भाई मैं टेक्निक पे ध्यान दो, मैं टेक्निक क्या करवा रहा हूँ। बोले नहीं जी लेबर क्लास काम करवाना है गुरुजी से। तो, तो लेबर क्लास में मैं, मैं, मैं तो लेबर क्लास तो मैं बहुत बढ़िया कर देता हूँ। हर भाव पांच पांच मिनट में कराऊँगा, एक घंटे में बारह भाव निपटा दूँगा। उस दिन पर मुझे मजा नहीं आता। अब आपको ऐसा जो बारीकियाँ चाहिए सब्जेक्ट की, तो भाई मुझे टाइम देना पड़ेगा।
दरकिनार करो, फिर कुछ चीजों में कंप्रोमाइज करो। बोले वो हम नहीं करेंगे जी, आप जानो, त्याग तो आप नहीं करना है, आप हमारे गुरु हो। ठीक बात है भाई। <laughs> तो वाली बात है। चलिए, धन्यवाद आप सभी लोगों का।
सर एक और क्वेश्चन, लाइव क्लास आपका कुछ रहेगा सर तो करना है मुझे भी, लाइव क्लास अगर कुछ रहे।
Thank you so much.
लाइव क्लास सानू देखो, lal kitab मैंने शुरू कर दी है, मैंने साल में एक ही कोर्स की, की- करवाना है, एक ही करवा दिया है मैंने, मतलब यही चल रहा है अभी। अब अगला आएगा मार्च अप्रैल में, उसकी कोई जिम्मेवारी नहीं, वो भी आएगा कि नहीं आएगा वो भी कोई जिम्मेवारी नहीं, अभी से कुछ नहीं कहूंगा, पर हाँ आएगा तो फरवरी तक तो इन्हीं की जिम्मेवारी ले रखी है जिनकी, और फरवरी में पूरा हो जाएगा ऐसा मेरे स्वभाव के अनुसार तो मुझे लगता नहीं, तो मार्च हो जाए अप्रैल हो जाए कोई भरोसा नहीं।
अप्रैल तक चलेगा गुरुदेव।
तो ये चीज है। हाँ, अब तो जो है मैं एक मेडिकल Astrology शुरू करूंगा, वो लाइव चलेगा, पर ये उनके लिए है जिनको बेसिक बुसिक आता हो, हर एक के लिए नहीं है। कहीं मेरे से ही पूछने लग जाए खोपड़ी कहाँ से देखते हैं, तो मैं कैसे जवाब दूंगा भैया, मैं फंस जाऊंगा। धन्यवाद।
धन्यवाद सर।
प्रणाम गुरुजी।
प्रणाम गुरुजी।